तो आज की इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं cherry orchard play के लास्ट एक्ट को, यानी act 4 की लाइन बाय लाइन ट्रांसलेशन को। तो सबसे पहले हम इसकी जो डिस्क्रिप्शन है उसको देख लेते हैं। The stage is set as for act 1, यानी जिस तरह से Act 1 के अंदर स्टेज था ना जो वाला, बिल्कुल वैसे ही स्टेज सेट किया गया है। There are no curtains on the windows, यानी खिड़कियों के ऊपर जो पर्दे थे वो भी हटा दिए गए हैं। नो पिक्चर्स, कोई पिक्चर वगैरह जो लगी हुई थी वो सब भी हटा दी गई हैं। Only a few pieces of furniture are left. सारा फर्नीचर जो होता है वहाँ से उठा लिया गया होता है, बस थोड़ा बहुत फर्नीचर जो होता है ना वो वहाँ पे पड़ा होता है। They are piled up in a corner as a for sale. और वो जो फर्नीचर बच गया होता है ना, जो कि थोड़ा बहुत पड़ा होता है, वो इन्होंने ना कोने में लगा के रखा होता है। बिल्कुल ऐसे लग रहा होता है कि जैसे वो बेचने के लिए रखा हुआ है। पाइल्ड अप का मतलब होता है इकट्ठा करके, गैदर करके, यानी जमा करके वहाँ पे रखना। The emptiness is felt, यानी वहाँ पे ना अब एक खालीपन सा फील हो रहा होता है, एम्प्टीनेस सी फील हो रही होती है वहाँ पे इस एक्ट के अंदर। By the door that leads out of the house, वो वाला दरवाज़ा जिससे घर से बाहर जाते हैं ना, and at the back of the stage, और स्टेज के बैक साइड के ऊपर portmanteaus and travelling paraphernalia are piled up. अच्छा, अब ये चीज़ें क्या होती हैं? पोर्टमेंटिक्स के बारे में पहले मैं बताता हूँ। पोर्टमेंटिक्स कहते हैं, ये एक तरह का ना एक ट्रैवलिंग बैग होता है जो कि लेदर का बना होता है, जिसको अगर आप दरमियाने से ओपन करेंगे ना तो उसके जो दोनों पार्ट्स होते हैं वो इक्वल होते हैं। उसके अलावा इसका एक और मतलब ये होता है कि लिंग्विस्टिक के अंदर जो वर्ड्स होते हैं ना, दो वर्ड्स को मिला के जो नया वर्ड बनता है उसको भी पोर्टमेंटिक्स कहते हैं। जैसे कि स्मोक और फोक को मिला के वर्ड बनता है स्मोग। इस तरह से, इस तरह के जो वर्ड्स होते हैं उनको भी पोर्टमेंटिक्स कहते हैं। इसकी ना सिंगुलर फॉर्म है पोर्टमेंट्यू, और यहाँ पे ये पोर्टमेंटिक्स जो है ये प्लूरल फॉर्म यहाँ पे यूज हुई है, जो कि ट्रैवलिंग बैग होता है। और ट्रैवलिंग पैराफर्नेलिया जो है, अब पैराफर्नेलिया कहते हैं ट्रैपिंग्स को, यानी जब आप कोई काम करने लगते हैं ना तो उसके लिए आपको जो भी ज़रूरी चीज़ें चाहिए होती हैं उन ज़रूरी चीज़ों को, उन ज़रूरी अज्जा को हम पैराफर्नेलिया कहते हैं। यानी जो ट्रैवल करने के लिए, सफ़र करने के लिए जो हमें थोड़े बहुत सारा सामान की ज़रूरत होती है ना, तो वो वाला जो सामान होता है वो भी पाइल्ड अप, यानी वो भी इकट्ठा करके रखा होता है। कहाँ पे? उस दरवाजे पर जहाँ से घर से बाहर जाते हैं और स्टेज के बैक साइड के ऊपर ये सारा सामान पड़ा हुआ था। The door on the left is open. अच्छा, लेफ्ट साइड के ऊपर जो डोर था वो खुला हुआ था। The voices of Varya and Anya can be heard through it. और उस डोर से, यानी उस दरवाजे से एनिया और वरिया की आवाज़ें आ रही थी, यानी वो एक दूसरे से बात कर रही थी या फिर नौकरों से बात कर रही थी, वो आवाज़ें जो थी ना वो उस दरवाजे से आ रही थी। Lophakin स्टैंड्स एंड वेट्स। तो अब सिर्फ ना वहाँ पे सीन के अंदर Lophakin जो होता है वो खड़ा होता है और इंतज़ार कर रहा होता है। Yasha holds a tray with little tumblers of champagne. अच्छा, अब यशा जो होता है उसने एक ट्रे पकड़ी होती है और उस ट्रे के अंदर अब उसने क्या रखा होता है, टम्बलर्स होते हैं। अब टम्बलर्स क्या होता है, ये आप समझ लें कि एक टाइप के ग्लास ही होते हैं, लेकिन ग्लास से थोड़े से बड़े होते हैं जो कि शराब के लिए यूज़ किए जाते हैं। ये स्टील के भी हो सकते हैं या किसी और मेटल के भी हो सकते हैं। यहाँ पे बताया भी गया है शैम्पेन के, यानी शैम्पेन जो शराब होती है वो शराब वाले जो टम्बलर्स थे वो यशा ने ट्रे के अंदर पकड़े हुए थे।
आउटसाइड, बाहर की तरफ क्या था? Epikhodov is tying up a box. क्या कर रहा था? बाहर वाली साइड का मतलब है कि यानी ये जो यशा और Lophakin थे ना, ये अंदर थे वहाँ पर, और ये जो एफिखोडोव था ये वहाँ पर थोड़ा सा साइड पे बाहर बैठा हुआ था, दरवाजे से बाहर था, और ये क्या कर रहा था, एक बॉक्स के ऊपर रस्सी से उसको बांध रहा था। यानी टाइंग अप का मतलब होता है रस्सी से बांधना किसी भी चीज़ को, तो ये एक बॉक्स को बांध रहा था। Voices are heard behind the stage, यानी स्टेज के पीछे से आवाज़ें आ रही होती हैं लोगों की। The peasants have come to say goodbye, वहाँ पर सारे नौकर भी आए होते हैं जो कि अपने मालिकों को गुड बाय कहने के लिए आए थे। The voice of Gaev is heard, तो गैव की आवाज़ आती है, वो कहता है thank you brothers, thank you, यानी वो नौकरों का शुक्रिया अदा कर रहा होता है कि बहुत बहुत शुक्रिया, तुम लोग हमें यहाँ पे गुड बाय कहने के लिए आए। तो यशा की लाइन है, वो कहता है the common people have come to say goodbye, यानी आम लोग जो है वो आपको गुड बाय कहने के लिए आए हैं। I am of the opinion, यानी मेरा ये ख्याल है, I am of the opinion ना, ये वो वाली टर्म है जिसका मतलब होता है कि in my point of view या फिर I think so, यानी मेरा ये ख्याल है कि एर्मोलाई अलेक्सियाविच यानी Lophakin से कह रहा है कि Lophakin that they are good people, यानी ये जो आम लोग हैं ना ये अच्छे लोग हैं, बट लेकिन they don't understand very much, लेकिन इनको ज़्यादा समझ नहीं है, यानी ये अच्छे लोग हैं लेकिन ये गवार हैं, ये वो यहाँ पे कहना चाह रहा है। अब ये लाइन उसने क्यों कही, आपको पता है कि यशा जो है वो यहाँ के लोगों से यानी रशिया के लोगों से कितना ज़्यादा चिढ़ता है, यानी वो उनको इलिटरेट यानी गवार समझता है और पेरिस के लोगों को वो अच्छा समझता है, इसलिए वो कह रहा है कि यहाँ के ये जो आम लोग हैं ना ये दिल के तो अच्छे हैं लेकिन हैं अंदर से गवार, इनको समझ समझ कोई भी नहीं है। The voices die away, Aahista Aahista वो आवाज़ें ख़त्म हो जाती हैं, यानी वहाँ पे जो नौकर थे वो आहिस्ता आहिस्ता जाना शुरू हो जाते हैं। Lubov Andreyevna and Gaev enter, तो इतने में Lubov आती है और गैव आता है उसके साथ। She is not crying, अब Lubov जो होती है ना वो रो नहीं रही होती, बट इज़ पेल, लेकिन उसका चेहरा जो होता है वो पेल यानी येलो कलर का होता है, जर्द हो गया होता है। एंड हर फेस ट्रेम्बल्स, और उसका चेहरा जो होता है वो भी कांप रहा होता है। She can hardly speak, यानी वो मतलब बड़ी मुश्किल से बात कर पा रही होती है, मतलब वो दिखा नहीं रही होती दुखी, लेकिन वो अंदर से बहुत ज़्यादा दुखी होती है। तो गैव कहता है you gave them your purse Lyuba, यानी ल्यूबा तुमने अपना पर्स जो है वो दे दिया उन लोगों को। किन को? नौकरों की यहाँ पे बात कर रहा है क्योंकि नौकर जो थे वही अभी अभी यहाँ से गए हैं। तो वो कह रहा है कि ल्यूबा तुमने अपना पर्स उन लोगों को दे दिया, you can't go on like that, you can't, यानी तुम इस तरह से नहीं कर सकती, मतलब तुम कितनी फजूल खर्ची कर रही हो, अब तो हमारे पास घर भी नहीं रहा लेकिन अभी भी तुम कितनी मतलब फजूल खर्ची कर रही हो कि तुमने अपना पूरा पर्स ही उन नौकरों को दे दिया। तो मुझे लगता है कि शायद जब मैंने इसकी समरी एक्सप्लेन की थी ना, तो उसके अंदर जब act 4 की बारी आई थी तो वहाँ पर शायद मैंने ये चीज़ उलट बता दी थी कि गैव जो होता है वो अपनी बहन से कहता है कि तुम अपना परस नौकरों को दे दो, लेकिन वो नौकरों को परस नहीं देती। लेकिन यहाँ पे वो चीज़ उलट है। असल में ये होता है कि Lubov जो होती है वो नौकरों को यानी अपने सर्वेंट्स को अपना परस दे देती है, यानी पैसे जो बचे कुछ होते हैं वो भी दे देती है। तो इस पर ना गैव जो होता है वो गुस्सा हो जाता है और कहता है कि तुम अब फिर से वही काम कर रही हो, यानी तुम फिर से फजूल खर्ची कर रही हो। तो Lubov कहती है I could not help myself, यानी मैं अपने आप को नहीं रोक सकती, I could not यानी मैं अपने आप को नहीं रोक सकती, बस ये मेरी आदत है।
दे गो आउट, फिर वो वहाँ से चले जाते हैं। तो Lophakin जो होता है, यानी वो थोड़ी देर के लिए स्टेज के ऊपर आते हैं और फिर जल्दी से वहाँ से चले जाते हैं। तो जैसे ही वो आते हैं ना, Lophakin जो होता है क्या करता है, इन द डोरवे, यानी वो दरवाजे में ही होता है और कॉलिंग आफ्टर दैम, यानी उनको पीछे बुलाता है और कहता है प्लीज़, यानी रुकिए, I ask you most humbly, यानी मैं बहुत दिल से आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, just a little glass to say goodbye, यानी मेरे साथ ना थोड़ी देर शराब पीजिए, यानी बिल्कुल थोड़ा सा छोटा सा ग्लास मेरे साथ पीजिए ताकि मतलब आप मुझे गुड बाय कर सकें, यानी आप लोगों को गुड बाय करने के लिए या आप मुझे गुड बाय करें तो इसके लिए ना आप मेरे साथ एक छोटा सा शराब का ग्लास पिएं। I didn't remember to bring any from town and I only found one bottle at the station. तो कहता है कि मुझे याद नहीं रहा, मैंने टाउन से ना शराब लेकर आनी थी तो वहाँ से तो मैं लेके नहीं आया, फिर मुझे टाउन के अंदर सिर्फ एक बोतल ही मिली तो वो मैं लेके आ गया। प्लीज़ डू, यानी मेहरबानी करके आइए और मेरे साथ शराब पिएं। तो ये यहाँ तक जो इसकी लाइन थी ना, ये आप समझ लें कि ये इसको यहाँ तक नहीं पता था कि वो दोनों जा चुके हैं, यानी यहाँ तक उसने लाइन बोल दी और उसको नहीं पता था कि वो जा चुके हैं। तो पोज, यानी जब वो देखता है कि वो जा चुके हैं तो वो थोड़ी देर के लिए चुप होता है और कहता है won't you really have any, यानी अच्छा क्या आप फिर सच में नहीं पीना चाहते मेरे साथ शराब, ठीक है। Goes away from the door, फिर वो दरवाजे से पीछे चला जाता है और कहता है इफ़ आई ओनली न्यू, यानी काश मुझे पता होता, I would not have bought any, यानी काश मुझे पता होता कि इन लोगों ने शराब नहीं पीनी तो मैं लेके ही ना आता। यानी उसने कहा था ना मुझे टाउन में कोई शराब नहीं मिली और मुझे स्टेशन में एक बोतल मिली तो वो मैं लेके आ गया। तो अब वो उसके ऊपर पछता रहा है कि काश मुझे पता होता कि इन लोगों ने शराब पीनी नहीं है तो मैं स्टेशन से भी ना लेकर आता। वेल, कोई बात नहीं, I shan't drink any either. तो कहता है मैं भी नहीं पीऊंगा, यानी इन लोगों ने नहीं पी तो मैं भी अब एक घूंट भी नहीं पीऊंगा। Yasha carefully puts the tray on a chair. तो यशा जो होता है ना, वो जो शैम्पेन वाले ग्लास उसने पकड़े होते हैं, टम्बलर्स पकड़े होते हैं, वो वो नीचे रख देता है चेयर के ऊपर बड़े ध्यान से। और Lophakin उसका कहता है यू हैव अ ड्रिंक, यानी यशा तुम पी सकते हो, यानी तुम थोड़ी बहुत शराब पी सकते हो। At any rate, at any rate का मतलब है यानी चाहे तुम्हें कोई कोई कितना भी रोके ना, मैं तुम्हें इजाज़त देता हूँ कि तुम ये थोड़ी बहुत शराब पी सकते हो। अब यहाँ पे इस चीज़ को ध्यान में रखना कि यहाँ पे Lophakin ने उसको थोड़ी शराब पीने को कहा है, यानी एक दो घूंट या एक आधा गिलास तुम पी सकते हो, ये उसने यहाँ पे कहा है। तो यशा जो होता है टू दोज डिपार्टिंग, तो यशा जो होता है ना वो टम्बलर्स के अंदर शराब डालता है और कहता है कि यहाँ से जाने वालों के नाम, यानी टू दोज डिपार्टिंग का मतलब है कि यानी यहाँ से जाने वाले जो लोग हैं उनके नाम, ये कहने के बाद वो शराब पीता है। And good luck to those who stay behind, तो कहता है कि उन लोगों के लिए भी गुड लक, यानी उन लोगों के साथ भी अच्छा हो जो कि यहाँ पर रह रहे हैं। ये भी उसने तंज के अंदर कहा है, यानी वो उन लोगों को अच्छा नहीं समझता कि जो कि यहाँ पे वापस रह रहे हैं। तो ड्रिंक्स, फिर वो शराब पीता है और कहता है I can assure you that this isn't real champagne. फिर वो कहता है, यानी Lophakin से कहता है कि Lophakin मैं तुम्हें गारंटी दे सकता हूँ कि ये जो तुम शैम्पेन लेके आए हो ना, ये ओरिजिनल नहीं है, यानी ये दो नंबर शराब है। तो Lophakin कहता है एट रूबल्स अ बॉटल, यानी तुम कह रहे हो कि ये असल नहीं है, मतलब रियल नहीं है ये शराब, मैंने एट रूबल्स दिए हैं एक बोतल के। पॉज, फिर वो चुप होता कहता है इट्स डेवलिश कोल्ड हेयर, यानी यहाँ पर तो बहुत ही ज़्यादा सर्दी पड़ रही है। डेवलिश का मतलब है बहुत ही ज़्यादा, यानी एम्फेसाइज कर रहा है कि वो कितनी ज़्यादा सर्दी पड़ रही है। तो यशा कहता है there are no fires today, यानी आज आग जो है वो नहीं जलाई। वी आर गोइंग अवे, क्योंकि हम यहाँ से जा रहे हैं। यानी वैसे तो होता है ना कि उनके घर के अंदर एक चिमनी टाइप जगह बनी होती है जहाँ पे वो आग जलाते हैं सर्दी से बचने के लिए, लेकिन आज उन्होंने नहीं जलाई होती। तो Lophakin जो कह रहा है ना कि आज बहुत ज़्यादा सर्दी है, तो उसके जवाब में यशा कह रहा है कि हमने आज आग नहीं जलाई क्योंकि हम यहाँ से जा रहे हैं। लाफ्स, फिर वो हंसता है। तो Lophakin कहता है what's the matter with you, यानी तुम हंस क्यों रहे हो? यशा कहता है I am just pleased, यानी मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ इसलिए मैं हंस रहा हूँ। तो Lophakin कहता है इट्स अक्टूबर आउटसाइड, यानी अक्टूबर जो है ना उसका सीज़न चल रहा है। आउटसाइड कहने का मतलब उसका ये है कि मतलब घर के अंदर हमें फील नहीं हो रहा इतना ज़्यादा, लेकिन बाहर जो है ना वो अक्टूबर का महीना चल रहा है। But it's as sunny and as quiet as if it were summer. कहता है कि अक्टूबर का महीना चल रहा है लेकिन बाहर तो ऐसे गर्मी है कि जैसे ना ये गर्मियों का मौसम हो, यानी बाहर तो ऐसे धूप निकली है जैसे गर्मियों का मौसम हो। गुड फॉर बिल्डिंग, फिर कहता है ये चीज़ जो है ना ये हमारे इस घर के लिए अच्छी है। लुकिंग एट हिज वॉच, फिर वो अपनी घड़ी की तरफ देखता है, and speaking through the door, और दरवाजे की तरफ देखकर बोलता है, कहता है ladies and gentleman please remember that it's only 47 minutes till the train goes, यानी ट्रेन को जाने के लिए ना सिर्फ सैंतालीस मिनट बचे हैं, हमें यहाँ से पहले निकलना होगा। You must go off to the station in 20 minutes, यानी ट्रेन जो है ना वो सैंतालीस मिनट में स्टेशन से निकल जाएगी और हमें इस घर से 20 मिनट के अंदर अंदर निकलना होगा। हरी अप, जल्दी करो। Trifonov in an overcoat comes in from the ground, तो ट्रिफोनोव जो होता है ना उसने एक ओवरकोट पहना होता है और फ्रॉम द ग्राउंड यानी वो बाहर से अंदर आता है। अच्छा, ट्रिफोनोव की लाइन है, वो कहता है I think it's time we went, यानी मुझे लगता है कि टाइम आ गया है, अब हमें चलना चाहिए। द कैरिजेस आर वेटिंग, यानी घोड़ा गाड़ियाँ जो है ना वो हमारा इंतजार कर रही हैं। Where the devil are my goloshes, यानी मेरे गोलोशेस जो हैं वो कहाँ पर हैं। गोलोशेस मैंने आपको बताया था कि जूतों के ऊपर चढ़ाने वाला कवर होता है जो कि जूतों को मट्टी वगैरह से बचाता है। दे आर लॉस्ट, यानी कहता है मेरे गोलोशेस जो हैं वो गुम हो गए हैं। थ्रू द डोर, फिर वो दरवाजे की तरफ देखता है और कहता है Anya I can't find my goloshes, यानी एनिया मुझे अपने गोलोशेस नहीं मिल रहे, आई कांट यानी मुझे नहीं मिल रहे अपने गोलोशेस। तो Lophakin कहता है I have got to go to Kharkiv, यानी अब मैं जो हूँ ना वो Kharkiv जाने वाला हूँ, यानी वो ट्रिफोनोव को बता रहा है कि ट्रिफोनोव मैं ना Kharkiv जाने वाला हूँ, ये भी रशिया के अंदर एक जगह है। तो कहता है I am going in the same train as you, यानी मैं भी उसी ट्रेन से जा रहा हूँ जिस ट्रेन से तुम लोग जा रहे हो। I am going to spend the whole winter in Kharkiv, कहता है कि मैं जो अपनी पूरी सर्दियाँ हैं ना वो Kharkiv के अंदर स्पेंड करूँगा। I have been hanging about with you people going rusty without work, कहता है कि मैं तुम लोगों के साथ ये जो घूम रहा था ना इसने क्या किया कि मुझे आ, मतलब रस्टी कर दिया, जंग लगा दिया, यानी मैं जो इतनी देर काम किए बगैर यहाँ पर तुम्हारे साथ घूमता रहा हूँ ना इस घर में, यानी मैंने जितने भी दिन गुजारे हैं बिना काम किए, तो उसने मुझे जंग लगा दिया है, यानी मुझे आलसी बना दिया है। I can't live without working, यानी मैं काम किए बगैर नहीं रह सकता। I must have something to do with my hands, यानी मुझे हर वक्त अपने हाथों से कुछ ना कुछ करते रहना होता है। They hang about as if they were not mine at all, यानी जब मैं कुछ भी नहीं करता ना तो मेरे हाथ ऐसे लटक जाते हैं कि जैसे ये मेरे हाथ हैं ही नहीं। तो ट्रिफन आगे से कहता है we will go away now and then you will start again on your useful labours. तो ट्रिफन कहता है कि हाँ, हम ना अब यहाँ से जा रहे हैं सब लोग, और फिर हमारे जाने के बाद ना तुम जो हो वो अपना आ, काम जो है यूज़फुल लेबर, यानी वो वाला तुम्हारा काम जिससे तुम्हें फ़ायदा होता है वो काम तुम कर सकते हो। यानी अब ये उसकी बात का जवाब दे रहा है। Lophakin ने कहा ना कि मतलब उसने उसको ताना मारा या एक तरह से मतलब नेगेटिव रिमार्क दिया कि जब तक मैं तुम लोगों के साथ था मैंने कोई काम नहीं किया। तो उसके जवाब में ट्रोफिमोव कह रहा है कि अब हम लोग यहाँ से जा रहे हैं तो मतलब हम तुम्हारे साथ नहीं रहेंगे, तो तुम अब हम अपना जो यूज़फुल काम है ना वो कर सकते हो। तो Lophakin के आगे से कहता है हैव अ ग्लास, यानी क्या तुम शराब पीना चाहोगे? ट्रोफिमोव कहता है आई वॉन्ट, नहीं मैं नहीं पीना चाहता। Lophakin कहता है so you are off to Moscow now, अच्छा तो अब तुम मॉस्को जा रहे हो। तो ट्रोफिमोव कहता है यस, हाँ मैं मॉस्को जा रहा हूँ। I will see them into the town and tomorrow I am off to Moscow. तो कहता है कि मैं इनके साथ ही मतलब टाउन में जा रहा हूँ, लेकिन कल जो है ना वो मैं मॉस्को निकल जाऊंगा। यानी वो कह रहा है कि मैं इनके साथ ही यहाँ से निकलूंगा और टाउन में ना इनके साथ ही वहाँ पर जाऊंगा, लेकिन कल मैं वहाँ से मॉस्को निकल जाऊंगा और ये अपनी जगह पर निकल जाएंगे। तो Lophakin कहता है यस, हाँ सही कहा तुमने। I expect the professors don't lecture nowadays, they are waiting till you turn up. अब यहाँ पे वो उसका मजाक उड़ा रहा है, मतलब ट्रिफन ने कहा ना कि मतलब कल मैं मॉस्को निकल जाऊंगा, मुझे बहुत ज़्यादा जल्दी है। तो उसके जवाब में Lophakin कह रहा है कि हाँ बिल्कुल ठीक कहा तुमने, मुझे तो लगता है कि जो प्रोफेसर्स हैं ना वो कल अपना लेक्चर भी नहीं देंगे। यानी मॉस्को के अंदर जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके जितने भी प्रोफेसर्स हैं ना वो कल के दिन लेक्चर नहीं देंगे, क्योंकि कल के दिन तुम वहाँ पर नहीं पहुँच पाओगे और वो तुम्हारा इंतज़ार करेंगे कि कब तुम वहाँ पर आओगे और वो अपने लेक्चर देंगे। टर्न अप का मतलब है यानी कब तुम वहाँ पर अराइव करोगे, यानी अपेयर होगे, यानी वहाँ पर पहुँचोगे। तो ट्रिफन कहता है दैट्स नॉट योर बिजनेस, यानी ये इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है कि मैं कब वहाँ पर पहुँचता हूँ और कब नहीं, मजाक बंद करो। Lophakin कहता है how many years have you been going to the university, यानी तुम्हें कितने साल हो गए यूनिवर्सिटी जाते हुए। ट्रिफन कहता है think of something fresh, this is old and flat, यानी कोई नई बात करो Lophakin, ये बहुत पुरानी बात हो गई है जो तुम बार बार मुझसे पूछ रहे हो। ओल्ड एंड फ्लैट का मतलब है यानी ये पुरानी बात है, इसमें मज़ा नहीं आ रहा, कोई और बात पूछो। या फिर वो उसको कहना चाह रहा है कि ये जो तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो ना, मेरे मजाक के लिए तुम कोई और जोक सोचो, ये जो बात है इससे अब मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो लुकिंग फॉर हिज गोलोशिस, फिर से वो अपने गोलोशिस ढूंढने लग पड़ता है और कहता है यू नो, यानी तुम जानते हो, we may not meet each other again, यानी अब हम एक दूसरे से दोबारा नहीं मिलेंगे। सो, इसलिए just let me give you a word of advice on parting, तो इसलिए अब जब कि हम यहाँ पर बिछड़ रहे हैं ना, तो यहाँ पर अलहदा होते हुए ना मुझे तुम्हें एक एडवाइस देने दो, यानी मैं तुम्हें एक नसीहत करना चाहता हूँ। वो क्या कि don't wave your hands about, यानी अपने हाथ जो है ना वो इस तरह से ना हिलाया करो। ये एडवाइस वो उसको दे रहा है कि अपने हाथ इस तरह से ना हिलाया करो।
Get rid of that habit of waving them about, यानी अपने हाथों को इस तरह से हिलाने वाली जो तुम्हारी आदत है ना, इससे छुटकारा पा लो। एंड देन, और फिर उसके बाद क्या है कि बिल्डिंग विलास, कि तुम ये जो मतलब विलास बना रहे हो ना, and reckoning on their residents, reckoning का मतलब होता है कैलकुलेट करना, यहाँ पे रेकनिंग का मतलब है एक्सपेक्ट करना, यानी ये जो तुम बिल्डिंग्स बना रहे हो ना, विलास बना रहे हो, और उनके अंदर जो रहने वाले लोग हैं उनसे तुम ये एक्सपेक्ट करते हो कि becoming free holders in time, कि वो वक्त के साथ ना उन विलास के मालिक बन जाएंगे। दैट्स द सेम थिंग, ये भी मतलब तुम्हारे हाथ हिलाने की तरह ही एक बेकार वाली बात है। यानी यहाँ पे ना वो दो चीज़ों को कंपेयर कर रहा है। पहली चीज़ वो ये कह रहा है कि तुम ये जो अपने हाथों को हिला रहे हो ना, ये बिल्कुल इसी तरह से फजूल है जिस तरह से तुम एक्सपेक्ट करते हो कि जिन लोगों को तुम अपने विलास किराए पर दोगे वो आगे जाकर तुम्हारे विलास को ख़रीद कर उसके ऑनर बन जाएंगे। It's all a matter of waving your hands about, यानी ये जो तुम विलास वाली बात सोच रहे हो ना, ये तुम्हारे हाथ हिलाने की तरह ही बेकार है। Whether I want to or not, यानी चाहे मेरी मर्जी हो या ना हो, you know, तुम जानते हो कि आई लाइक यू, मैं तुम्हें पसंद करता हूँ। यू हैव थिन, यानी तुम पतले से हो, डेलिकेट फिंगर्स, तुम्हारी नाजुक उंगलियां हैं, like those of an artist, बिल्कुल एक आर्टिस्ट की तरह, एक मतलब माहिर फनकार की तरह। And you have a thin delicate soul, और तुम्हारी जो रूह है ना वो भी बहुत नाजुक है और बहुत ही कमज़ोर है, ये यहाँ पे वो कह रहा है। तो इसके जवाब में Lophakin आगे से कहता है एम्ब्रेसिस हिम, यानी उसको गले लगा लेता है, कहता है गुड बाय डियर फेलो, यानी प्यारे दोस्त good bye, thanks for all you have said, यानी तुमने जो कुछ भी कहा उसका बहुत बहुत शुक्रिया। If you want any take some money from me for the journey, यानी अगर तुम्हें अपने सफ़र के लिए थोड़े भी पैसे चाहिए ना, मुझसे मांग लो, यानी जितने भी चाहिए मैं तुम्हें दूंगा। फिर मैं कहता है व्हाई शुड आई, यानी मुझे मुझे क्यों पैसे चाहिए, आई डोंट वांट इट, मुझे पैसे नहीं चाहिए, मैं पैसे नहीं चाहता। Lophakin कहता है बट यू हैव नथिंग, लेकिन तुम्हारे पास तो पैसे बिल्कुल भी नहीं है, यानी अगर चाहिए तो ले लो क्योंकि तुम्हारे पास पैसे बिल्कुल भी नहीं है। तो मैं कहता है यस, हाँ शायद ये बात सच है, लेकिन आई हैव, मेरे पास पैसे हैं, थैंक यू, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। I have got some for a translation. अब यहाँ पे ट्रांसलेशन का मतलब ट्रांसलेशन वाली जॉब भी हो सकती है, यानी एज अ ट्रांसक्राइबर। तो यहाँ पे वो कह रहा है कि मैंने ना अपनी जो ट्रांसलेशन वाली जॉब है ना, जो कि मैं मॉस्को में जाके करूँगा, उसके लिए मैंने पैसे बचा कर रखे हैं। Here it is in my pocket, ये देखो ये मेरी पॉकेट के अंदर है। नर्वसली, फिर वो नर्वस हो जाता है थोड़ा सा और कहता है but I can't find my goloshes, यानी मुझे अब भी अपने गोलोशेस जो हैं वो नहीं मिल रहे। तो Varya जो होती है ना फ्रॉम द अदर रूम, दूसरे रूम से कहती है टेक योर रबिश अवे, यानी अपना ये कूड़ा जो है ले जाओ यहाँ से दूर, यानी उसके गैलोशेस जो हैं वो Varya को मिल जाते हैं। Throws a pair of rubber goloshes on to the stage, यानी वो स्टेज के ऊपर उसके जो गैलोशेस थे ना जो कि गुम हुए थे वो उसके वापस वहां पे फेंकती है और कहती है ये अपना कचरा उठा लो। तो Trepov जो होता है वो कहता है why are you angry Varya, यानी Varya तुम इतने गुस्से में क्यों हो। हम्म अच्छा, these aren't my goloshes, फिर कहता है ये मेरे गैलोशेस नहीं है। तो Lophakin जो होता है वो कहता है in the spring I sowed three thousand acres of poppies. Poppies जो है ये अब फूलों की एक किस्म होती है, यानी काइंड ऑफ फ्लावर होते हैं। तो कहता है कि spring के अंदर यानी बाहर के मौसम के अंदर ना मैंने क्या किया कि तीन हज़ार एकड़ के जो फूल थे ना, यानी तीन हज़ार एकड़ की ज़मीन के ऊपर पॉपीज़ के जो फ्लावर थे वो मैंने उगाए। And now I have made forty thousand roubles net profit, और अब उनसे मुझे क्या हुआ कि चालीस हज़ार रूबल्स का मुझे उससे फ़ायदा हुआ है उन फूलों से। And when my poppies were in flower, और जब मेरे वो जो पॉपीज़ थे ना, जब उनके ऊपर फूल लगे ना, what a picture it was, यानी वो क्या नज़ारा था, वो देखने वाला नज़ारा था। सो आई, इसलिए मैं जो हूँ ना, एज I was saying, जैसा कि मैं कह रहा था, मेड फोर्टी थाउजेंड रूबल्स, के मैंने चालीस हज़ार रूबल्स का मुनाफा कमाया उन पॉपिस फ्लावर से जो कि मैंने तीन हज़ार एकड़ की ज़मीन के ऊपर लगाए थे। And I mean I would like to lend you some, इसलिए यानी कहता है क्योंकि मैंने मतलब चालीस हज़ार रूबल्स का जो मुनाफा है वो कमाया है, इसलिए मैं तुम्हें पैसे उधार देना चाहता हूँ। Because I can afford it, और ये मैं इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि मैं अफोर्ड कर सकता हूँ, यानी क्योंकि मैं साहिब इस्तिताअत हूँ या फिर मैं तुम्हें देने के काबिल हूँ, इसलिए मैं तुम्हें ये पैसे दे रहा हूँ। Why turn up your nose at it, ये भी एक फ्रेज है जिसका मतलब होता है कि यानी तुम मना क्यों कर रहे हो, यानी मैं तुम्हें पैसे दे रहा हूँ, तुम मना क्यों कर रहे हो। I am just a simple peasant, अब ये जो लाइन है ना, इसका मतलब है वो कहना चाह रहा है कि मैं ना एक सिंपल पीजेंट हूँ, यानी अगरचे मैं एक गवार शख्स हूँ, यानी मुझे कुछ भी नहीं पता, मैं अनपढ़ आदमी हूँ, लेकिन फिर भी मैं अपने इस रैंक के ऑपोजिट ना तुम्हें पैसे देना चाहता हूँ, ये वो कहता है। तो ट्रिफिम कहता है your father was a peasant, यानी हाँ तुम्हारा फादर जो था वो एक पीजेंट था, यानी गवार था, अनपढ़ था। माइंड वाज अ केमिस्ट, लेकिन मेरा जो था वो केमिस्ट था। And that means absolutely nothing, और इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। यानी अब यहाँ पे Lophakin ने बात छेड़ी ना, वो कहता है कि मतलब मैं एक गवार हूँ क्योंकि मेरा बाप जो था वो गवार था। तो ट्रिफिम जो है वो उसका जवाब दे रहा है कि मेरा बाप जो था वो केमिस्ट था और तुम्हारा बाप जो था वो गवार था, लेकिन इससे बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ता कि हम कौन हैं, यानी हमारा बाप जैसा था ना, हमारा जो मतलब जो फादर था वो जैसा भी था, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि हम कैसे होंगे। Lophakin takes out his pocket book, यानी वो अपनी पॉकेट में से ना एक बुक निकालता है। पॉकेट बुक का मतलब है यानी एक ऐसी छोटी सी बुक जो कि पॉकेट के अंदर फिट आ जाती है, और कहता है no no even if you give me twenty thousand I should refuse. कहता है नहीं नहीं बिल्कुल भी नहीं, यानी अगर तुम मुझे बीस हज़ार भी दोगे ना रूबल्स तब भी मैं लेने से इनकार कर दूंगा। I am a free man, यानी मैं एक आज़ाद आदमी हूँ। Everything that all you people rich and poor value so highly and so dearly hasn't the least influence over me. तो कहता है कि हर वो चीज़ जो कि तुम जो लोग हो ना, यानी अमीर और गरीब, जितने भी लोग हो, चाहे वो अमीर हो या गरीब हो, वो उस चीज़ को बहुत ज़्यादा वैल्यू देते हैं, बहुत ही ज़्यादा अजीज़ समझते हैं ना, मेरे ऊपर उस चीज़ का कोई भी इन्फ्लुएंस नहीं है। लीस्ट का मतलब है यानी बिल्कुल थोड़ा सा भी इन्फ्लुएंस, यानी थोड़ा सा भी मेरे ऊपर उस चीज़ का असर नहीं होता जिस चीज़ को तुम अमीर और गरीब लोग जो हो ना वो इतनी अहमियत देते हो। यानी यहाँ पे वो पैसे की बात कर रहा है। कहता है It's like a flock of down in the wind, यानी ये जो पैसा है ना ये मेरे लिए बिल्कुल एक ऐसी चीज़ की तरह है जिस तरह से हवा जब चल रही होती है ना तो हवा के चलने से जो कागज़ वगैरह, जो मतलब कचरा वगैरह होता है, बिखरा होता है, वो हवा के चलने से इधर उधर उधर उड़कर चला जाता है। तो यहाँ पे फ्लॉक ऑफ डाउन का मतलब ये है, फ्लॉक कहते हैं रेवड़ को, यानी किसी चीज़ का ग्रुप, और डाउन का मतलब है यानी कम वैल्यू वाली चीज़ें, रो लो रैंक वाली जो चीज़ें होती हैं। तो फ्लॉक ऑफ डाउन का मतलब है कम हैसियत वाली चीज़ें। तो कहता है मेरे लिए ना ये जो पैसा है ये बिल्कुल इसी तरह से है जिस तरह से हवा के अंदर कूड़ा उड़ता है ना, मेरे लिए भी पैसा बिल्कुल उस कूड़े की तरह है। I can do without you, यानी मैं तुम्हारी मदद के बगैर भी सब कुछ कर सकता हूँ। I can pass you by, I can pass you by का मतलब है कि यानी मैं तुम्हारी मदद के बगैर काम कर सकता हूँ। पास you bye वैसे लिटरल इसका मीनिंग ये होगा कि यानी मैं तुम्हारे पास से गुजर सकता गुजर सकता हूँ, यानी तुम्हारी हेल्प के बगैर मैं काम कर सकता हूँ। I am strong and proud, यानी मैं ताकतवर हूँ और मुझे अपने ऊपर प्राउड है, फ़ख्र है। Mankind goes on to the highest truths, अब यहाँ पे हाईएस्ट ट्रुथ्स का मतलब है कि मतलब मैनकाइंड जो है ना, जो इंसानियत है वो ना रोज़ बरोज़ बहुत बड़े बड़े सच जो है वो खोज रही है। हाईएस्ट ट्रुथ्स का मतलब है कि यानी इंसानियत जो है ना उसे बहुत रोज़ बरोज़ ना बहुत सारी जो चीज़ें हैं, यानी इस कायनात के बारे में जो बहुत सारे राज हैं वो पता चल रहे हैं, यानी रोज़ बरोज़ बहुत सारी इन्वेंशंस हो रही हैं। And to the highest happiness such as I only possible on earth, और कहता है कि मैनकाइंड जो है ना उसे रोज़ बरोज़ इतनी ज़्यादा हैप्पीनेस फील हो रही है कि जितनी इस अर्थ के ऊपर कोई बंदा फील कर सकता है। यानी यहाँ पे वो कहता है कि इंसानियत जो है ना वो हर रोज़ कोई ना कोई नई चीज़ जो है उसको इन्वेंट कर रही है, यानी उसको किसी नए सच के बारे में यानी किसी राज के बारे में पता चल रहा है, और ये जो राज है ये उसको इतनी ज़्यादा खुशी देता है जो कि इस ज़मीन के ऊपर रहते हुए कोई भी बंदा फील कर सकता है। And I go in the front rank, और कहता है कि ये जो लोग हैं ना जो कि मतलब हाईएस्ट ट्रुथ फाइंड करते हैं, यानी जो लोग इन्वेंशन करते हैं या जो लोग सच फाइंड करते हैं, मैं उन लोगों के अंदर ना फ्रंट रैंक के अंदर हूँ, यानी मैं उन लोगों में सबसे आगे हूँ, यानी मैं भी उन लोगों में हूँ और मैं उन लोगों में सबसे आगे हूँ जो कि सच की तलाश करते हैं। तो Lophakin कहता है will you get there, क्या तुम वहाँ पर पहुँच गए, यानी वो उसी की बात कर रहा है कि मतलब तुमने कहा ना कि तुम सच ढूंढने वाले लोगों में सबसे आगे हो, तो Lophakin कह रहा है कि क्या तुम्हें वो सच मिला? तो Lophakin कहता है I will, मैं ढूंढ लूंगा। पॉज, फिर वो थोड़ी देर चुप होता है, कहता है I will get there, मैं वहां पर पहुंच जाऊंगा, and show others the way, और दूसरे लोगों को भी रास्ता दिखाऊंगा। Axes cutting the trees are heard in the distance, थोड़े से फासले के अंदर ना कुल्हाड़े से दरख्तों को काटने की आवाज़ आती है। तो Lophakin कहता है वेल गुड बाय, ठीक है ओल्ड मैन, यानी बूढ़े आदमी, गुड बाय। यहाँ पे वो ट्रिफिमोव को बूढ़ा आदमी कह रहा है।
It's time to go, अब हमारे जाने का वक्त आ गया है। Here we stand pulling one another's noses, कहता है कि यहाँ पर हम दोनों जो हैं, अब ये जो लाइन है, ये जो फ्रेज है ना, इसका मतलब होता है डिस्कशन करना, यानी डिबेट करना, यानी हम दोनों जो है यहाँ पर वो इतनी बहस कर रहे हैं, बट लेकिन life goes its own way all the time, लेकिन हमारी इस बहस का कोई फ़ायदा नहीं है, यानी हम चाहे जिस नतीजे के ऊपर कि जिस कंक्लूजन के ऊपर भी मर्जी पहुँचे ना, हमारी इस बहस का, हमारी इस डिबेट का कोई भी फ़ायदा नहीं है, क्योंकि लाइफ जो है वो हमारे तरीके से नहीं चलती, वो अपने तरीके से चलती रहती है। When I work for a long time, यानी कहता है कि जब मैं ज़्यादा टाइम के लिए काम करता हूँ ना, यानी काम में मसरूफ़ हो जाता हूँ, बिजी हो जाता हूँ, and I don't get tired, और जब मैं बिल्कुल भी नहीं थकता ना, देन उस टाइम क्या होता है कि I think more easily, तो मैं ना ज़्यादा आसानी के साथ सोच पाता हूँ। क्या, and I think I get to understand why I exist, तो मैं ना ज़्यादा क्लियरली सोच सकता हूँ। क्या मैं ये सोच सकता हूँ कि मेरे जीने का क्या मकसद है, यानी मैं क्यों ज़िंदा हूँ, इस बारे के अंदर ना मैं ज़्यादा अच्छी तरह से समझ पाता हूँ जब मैं कोई काम ज़्यादा देर तक कर रहा होता हूँ और मैं नहीं थकता। And there are so many people in Russia brother who live for nothing at all, कहता है और इस रशिया मुल्क के अंदर ना बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि मतलब वेले फिरते रहते हैं, जो कि कोई काम नहीं करते, जिन जिनकी ज़िंदगी का कोई भी मकसद नहीं है। स्टिल फिर भी work goes on without that, लेकिन फिर भी उन लोगों के काम किए बगैर ही ये दुनिया चलती रहती है, काम चलता रहता है। लियोनिड एंड्रियाविच, यानी जो लियोनिड एंड्रियाविच है, यानी Lubov का जो भाई गैव है ना, दे से लोग कहते हैं कि has accepted a post in a bank, कि उसको बैंक के अंदर एक नौकरी मिली है और उसने उसको एक्सेप्ट कर लिया, कबूल कर लिया है। He will get sixty thousand roubles a year, यानी उसको साल के साठ हज़ार रोबल्स मिलेंगे। But he won't stand it, he is very lazy, लेकिन यानी वो कहता है कि ये जो इसका भाई है ना जिसको नौकरी मिली है, वो इस नौकरी को ज़्यादा देर नहीं कर पाएगा क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा लेज़ी है। यानी ये जो काम है ना, ये बहुत ही मतलब मसरूफ़ रहने वाला काम है या बहुत ही थका देने वाला काम है, लेकिन गैब जो है वो एक सुस्त बंदा है, लेज़ी बंदा है, इसलिए वो ये काम ज़्यादा देर नहीं कर पाएगा, यानी वो ज़्यादा ज़्यादा देर ये काम नहीं कर पाएगा और अपनी नौकरी जो है वो छोड़ देगा। तो एने जो होती है एट द डोर, वो दरवाजे पर आती है और कहती है, Mother asked if you will stop them cutting down the orchard until she has gone away. तो एने आके कहती है कि मतलब Lophakin, मेरी माँ कह रही है, यानी Lubov कह रही है कि क्या तुम अपने उन सर्वेंट से, यानी अपने उन मुलाजमों से कहोगे कि जब तक हम यहाँ से चले नहीं जाते तब तक cherry orchard को काटना बंद कर दें। तो लियोनिड कहता है yes really you ought to have enough tact not to do that. Tact का मतलब होता है अक्ल होना, सेंस होना, यानी कहता है कि तुम्हारे अंदर, यानी सच में Lophakin तुम्हारे अंदर इतनी अकल तो होनी चाहिए थी ना कि मतलब तुम हमारे यहाँ से जाने के बाद ये cherry orchard काटते, तुमने अभी से cherry orchard काटना शुरू कर दिया। ये कहने के बाद एग्जिट वहाँ से ट्रिप में चला गया। तो Lophakin जो होता है कहता है ऑल राइट ऑल राइट, ठीक कहा, ठीक कहा तुमने, यस हाँ ये तो बिल्कुल ठीक कहा तुमने।
He is right, यानी हाँ ट्रिफनोव ठीक कर रहा है, मुझे उन लोगों को जाकर रोकना होगा। एग्जिट वो वहाँ से चला गया, यानी उन लोगों को रोकने के लिए चला गया कि रुक जाओ, अभी इन लोगों को जाने दो, फिर cherry orchard को काटना। तो एनिया कहती है has Firs been sent to the hospital, यानी क्या फियर्स जो है उसको अस्पताल भेज दिया गया है। तो यशा कहता है I gave the order this morning, यानी हाँ मैंने आज सुबह ही मतलब सर्वेंट्स को हुक्म दिया था कि उसको हॉस्पिटल लेके जाएं। I suppose they have sent him, यानी मुझे उम्मीद है कि उन्होंने फियर्स को हॉस्पिटल भेज दिया होगा। एने जो होती है ना टू एफिकॉटफ, वो एफिकॉटफ से कहती है हु क्रॉसेज द रूम, यानी जो कि वहां पर कमरे कमरे के सामने से ना जा रहा होता है उसको देख कर ना एनिया कहती है साइमन पेंटलियाविच, ये उसका पूरा नाम है एफिकॉटफ का, कि Epikhodov please make inquiries if Firs has been sent to the hospital, यानी वो कहती है कि एफिकॉटफ एक बार कंफर्म कर देना, यानी एक बार जांच पड़ताल करके आना कि क्या फियर्स जो है उसको वाकई अस्पताल भेज दिया गया है। यशा जो होता है ना ऑफेंडेड, वो गुस्सा हो जाता है, वो कहता है I told Egor this morning, Egor जो है ये भी कोई नौकर होगा, कहता है मैंने एगर को आज सुबह कहा तो था, यानी मैंने तुम्हें कहा है कि मैंने एगर को आज सुबह कहा तो था कि फियर्स को हॉस्पिटल भेज दें, फिर तुम एफिकॉटफ से क्यों पूछ रही हो? What's the use of asking ten times, यानी दस बार पूछने की क्या ज़रूरत है जब मैंने तुम्हें कह दिया है कि मैंने एगर जो सर्वेंट है उसको आज सुबह कह दिया था कि फियर्स को हॉस्पिटल छोड़ आए या उसको ले जाए। तो एफिकॉटफ कहता है द एज्ड फियर्स, यानी वो जो बूढ़ा फियर्स है ना, in my conclusive opinion, conclusive का मतलब होता है फाइनल, यानी अगर मैं अपना आखिरी फैसला बताऊं ना तो मेरा आखिरी फैसला यही है कि ये जो बूढ़ा फियर्स है ना इजंट वर्थ मेंडिंग, यानी इसको अब और इलाज की ज़रूरत नहीं है। मेंडिंग का मतलब होता है ठीक करना, जो मोची जूते ठीक करता है ना उसके लिए ये वर्ड यूज़ किया जाता है मेंडिंग, यानी ठीक करना। तो यहाँ पे मतलब है यानी इलाज करना, यानी फियर्स का इलाज करवाने की कोई ज़रूरत नहीं है। His forefathers had better have him, यानी यही अच्छा होगा कि वो अपने आबा अजदाद के पास चला जाए, यानी यहाँ पे वो इनडायरेक्टली कह रहा है कि वो मर के अपने बाप दादा के पास चला जाए। I only envy him, envy का मतलब होता है जेलस होना, यानी मैं उससे बहुत ज़्यादा जेलस होता हूँ। Puts a trunk on a hat box and squashes it, ये कहने के बाद वो क्या करता है कि एक ट्रंक यानी एक बक्सा जो होता है ना बड़ा सारा, उसको क्या करता है हैट बॉक्स, एक छोटा सा हैट बॉक्स होता है उसके ऊपर रख देता है। तो क्योंकि ट्रंक जो होता है वो बड़ा होता है, भारी होता है, और हैट बॉक्स जो होता है वो छोटा होता है और इतना भारी नहीं होता, तो जब वो उस बड़े से बक्से को, संदूक को उस हैट बॉक्स के ऊपर रखता है तो वो हैट बॉक्स जो होता है वो स्क्वैशेस यानी वो कुचला जाता है। तो एफिकॉटफ कहता है वेल ऑफ कोर्स, हाँ बिल्कुल ठीक कहा मैंने, आई थॉट सो, मैं ऐसा ही सोचता हूँ कि मतलब इस फियर्स को मर जाना चाहिए। एग्जिट, ये कहने के बाद वहाँ से चला गया। तो यश जो होता है ना ग्रेनिंग, ग्रेनिंग का मतलब होता है दांत निकाल के हंसना, यानी जब बंदा दांत निकाल के हंसता है ना तो उसको कहते हैं। तो यहाँ पे ईशा हंसते हुए कहता है टू एंड ट्वेंटी ट्रबल्स, यानी ये भी एक नंबर का बेवकूफ़ है। अब यहाँ पे एफिकॉटफ का वो नेम ले रहा है जिससे वो उसको चिढ़ाता है, यानी टू एंड ट्वेंटी ट्रेवल्स। तो वरिया जो होती है बिहाइंड द डोर, वो दरवाजे के पीछे से आती है और कहती है has Fiers been taken away to the hospital. वो भी आके सेम क्वेश्चन पूछ रही है कि क्या फियर्स जो है उसको हॉस्पिटल भेज दिया गया है। तो एना कहती है यस, हाँ भेज दिया गया है। तो वरिया कहती है why didn't they take the letter to the doctor. तो कहती है कि फिर वो लोग जो हैं वो लेटर को डॉक्टर के पास क्यों नहीं लेके गए। मे बी अब ये कोई लेटर होगा जिसके ऊपर मतलब कुछ लिखा होगा फियर्स की हेल्थ के बारे में, तो उस लेटर के बारे में वो कह रही है कि वो वाला लेटर जो है अगर ये लोग जो है वो फियर्स को हॉस्पिटल लेकर गए हैं तो ये लेटर क्यों नहीं साथ लेकर गए डॉक्टर को दिखाने के लिए। तो एना कहती है it will have to be sent after him, यानी कहती है कि हाँ ये लेटर जो है ये उसके पीछे ही भेज दिया जाएगा, यानी वो डॉक्टर के पास लेकर गए हैं ना फियर्स को, तो ये लेटर भी कोई ना कोई लेकर चला जाएगा उनके पीछे। ये कहने के बाद एग्जिट एनिया वहां से चली गई। तो वरिया जो होती है ना इन द नेक्स्ट रूम, वो दूसरे कमरे के अंदर होती है और कहती है वेयर्स याशा, यानी याशा कहाँ पर है। Tell him his mother's come and wants to say goodbye to him, यानी उसे जाकर कहो कि उसकी माँ उससे मिलने के लिए आई है और आखिरी बार उसको गुड बाय कहना चाहती है। तो यशा जो होते हैं ना वेविंग हिज हैंड, यानी अपने हाथों को हिलाते हुए कहता है, यानी जिस तरह से बंदा उकता जाता है ना तो उस तरह से अपने हाथों को हिलाता है और कहता है she will make me lose all patience, यानी ये जो मेरी माँ है ये मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा दिलाती है। लूज ऑल पेशेंस का मतलब होता है कि यानी ये मुझे इतना गुस्सा दिलाती है कि मेरा सब्र जो है ना वो टूट रहा है, यानी इसके ये बार बार इस तरह से आने से मेरा सब्र जो है वो टूट रहा है, यानी मुझे गुस्सा आ रहा है। तो Dunyasha has meanwhile been bustling round the luggage, तो डनशा जो होती है ना बसलिंग, बसलिंग का मतलब होता है एक एनर्जेटिक वे के अंदर ना इधर उधर मूव करना, तो वो भी ना सामान के पास इधर उधर बहुत तेज़ी के साथ ना भाग भाग रही होती है। Now that Yasha is left alone, अब यहाँ वहाँ पर ना सिर्फ यशा बाकी होता है और वहाँ पर डनिशा भी आ जाती है। She goes up to him, वो ना यशा के पास जाती है। तो डनिशा के लाइन में कहती है if you only looked at me once Yasha, यानी यशा एक बार तो मेरी तरफ देखो जाने से पहले, यू आर गोइंग अवे, तुम यहाँ से जा रहे हो, लिविंग मी बिहाइंड, यानी मुझे यहाँ पर पीछे छोड़कर तुम जा रहे हो, आखिरी बार जा, जाने से पहले मुझे एक बार देख तो लो। Weeps and hugs him round the neck, यानी वो रोती है और उसको गले लगा लेती है। यशा जो होता है ना वो कहता है what's the use of crying, यानी क्या फ़ायदा तुम्हारे रोने का। ड्रिंक्स शैम्पेन, फिर वो शैम्पेन पीता है और कहता है इन सिक्स डेज, यानी अगले छः दिनों में I will be again in Paris, यानी मैं छः दिनों के अंदर पेरिस में पहुंच जाऊंगा। Tomorrow we get into the express, यानी कल सुबह हम ट्रेन में बैठेंगे, and off we go. Off we go ये भी एक फ्रेज है, ये भी एक एक्सप्रेशन है जिसका मतलब होता है कि कोई चीज़ जो है वो स्टार्ट होने वाली है, कोई जर्नी या फिर कोई इवेंट जो है वो स्टार्ट होने वाला है। तो ऑफ वी गो का मतलब है कि कल सुबह हम ट्रेन के अंदर बैठेंगे और हमारा सफ़र जो है वो स्टार्ट हो जाएगा, शुरू हो जाएगा। I can hardly believe it, यानी मुझे तो यकीन ही नहीं आ रहा कि मतलब मैं फाइनली पेरिस वापस जा रहा हूँ। विव ला फ्रांस, विव ला फ्रांस का मतलब है कि लॉन्ग लिव फ्रांस, ये भी फ्रेंच का वर्ड है जिसका मतलब होता है लॉन्ग लिव फ्रांस।
It doesn't suit me here यानी ये जगह जो है ना यहाँ पर मुझे सूट नहीं करती। I can't live here मैं यहाँ पर नहीं रह सकता। It's no good यानी यहाँ पर रहना मेरे लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। वेल, चलो कोई बात नहीं। I have seen the uncivilized world यानी मैं ये जो अनसिविलाइज्ड दुनिया है यानी ये जो जंगलियों वाली दुनिया है ये देख चुका हूँ। I have had enough of it और मैंने ये बहुत ज़्यादा देख लिया अब मुझे यहाँ पर और नहीं रहना। ड्रिंक्स चैंपियन फिर से वो शैम्पेन पीता है और कहता है what do you want to cry for यानी तुम क्यों रो रो रही हो? तुम्हारे रोने की क्या वजह है? You behave yourself properly and then you won't cry तो वो अब यहाँ पे उसको एक सजेशन दे रहा है कि तुम क्यों रो रही हो? यानी अगर तुम प्रॉपरली बिहेव करोगी ना, यानी अगर तुम एक नौकरानी की तरह बिहेव करोगी तो तुम्हें रोने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, मैं तो तुम्हें यही कहूँगा। तो डुनिशा जो होती है looks in a small mirror and powders her face फिर वो एक छोटा शीशा निकालती है, उसमें देखती है और अपने चेहरे के ऊपर पाउडर लगाती है और कहती है send me a letter from Paris यानी मुझे ना पेरिस पहुंचकर एक ख़त भेजना। You know I loved you Yasha यानी यशा तुम जानते हो कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ सो मच बहुत ज़्यादा। I am a sensitive creature Yasha Yasha मैं एक बहुत ही ज़्यादा मतलब सेंसिटिव क्रिएचर हूँ, यानी एक बहुत ही ज़्यादा जज्बाती मखलूक हूँ। तो यशा कहता है somebody is coming यानी कोई आ रहा है। He bustles round the luggage वो भी आ, सामान के पास ना इधर उधर मूव करना शुरू कर देता है। सिंगिंग सॉफ्टली आहिस्ता आहिस्ता गाना गाता है। एंटर Lubov एंड्रिएवना तो इतने में Lubov Andreevna Gaev Anya and Charlotte Ivanovna ये सब वहाँ पर आते हैं। गैव की लाइन में कहता है we would better be off यानी अब हमें यहाँ से चल चले जाना चाहिए। There is no time left अब हमारे यहाँ पर रुकने का कोई भी टाइम नहीं बचा यानी हमारा टाइम जो है वो ख़त्म हो गया है अब हमें यहाँ से चले जाना चाहिए। लुक्स एट यशा फिर वो यशा की तरफ देखता है और कहता है somebody smells of herring यानी वो यशा की तरफ देख रहा है और उसकी तरफ देख के यानी हकारत से कह रहा है यानी उसको नीचा दिखाने के लिए कह रहा है कि तुम जो हो तुमसे हेरिंग्स की यानी मछलियों की बदबू आ रही है। ये उसको मतलब नीचा दिखाने के लिए उसने कहा। तो लिबो जो होती है ना वो कहती है we need not get into our carriages for ten minutes इस लाइन का मतलब है कि यानी हमारे पास अब भी दस मिनट है कि अगर हम दस मिनट तक अपनी कैरेजेस के अंदर ना भी गए ना तो फिर भी हम ट्रेन में पहुंच सकते हैं, तो इसलिए हमारे पास दस मिनट अभी भी बाकी हैं। लुक्स राउंड द रूम फिर वो कमरे में इधर उधर देखती है, कहती है गुड बाय डियर हाउस यानी प्यारे घर, गुड बाय ओल्ड ग्रैंडफादर यानी ए, मेरे मतलब बूढ़े ग्रैंडफादर। यहाँ पे मतलब पिक्चर कोई लगी होगी तो जिसको देखकर वो कह रही है या फिर अपने ग्रैंडफादर को इमेजिन करते हुए कह रही है कि मतलब यानी दादा जान good bye. The winter will go यानी सर्दियाँ जो हैं जो कि चल रही हैं वो चली जाएंगी। The spring will come और बाहर का मौसम आएगा। And then you will exist no more, you will be pulled down यानी ए मेरे cherry orchard सर्दियाँ जो हैं वो चली जाएंगी और बाहर का मौसम आएगा और तुम जो हो वो ज़्यादा देर नहीं रहोगे, तुम्हें यहाँ से उखेड़ दिया जाएगा यानी तुम्हें काट दिया जाएगा। How much these walls have seen यानी मैंने इन दीवारों को कितना देखा है, यानी अब वो इन दीवारों को आखिरी बार जाने से पहले देख रही है और अपने आप से क्वेश्चन कर रही है कि मैंने ना इन दीवारों को तो मतलब दिल भर के देखा ही नहीं, जी भर के आज तक देखा ही नहीं। पैशनेटली किसेस हर डॉटर फिर वो अपनी आ, मतलब बेटी को किस करती है और कहती है माय ट्रेजर यानी मेरी बेटी, मेरा ख़जाना।
यू आर रेडिएंट, यानी तुम एक चमकने वाली रोशनी की तरह हो। Your eyes flash like two jewels, और तुम्हारी जो दो आंखें हैं वो मोतियों की तरह चमकती हैं। ज्वेल्स यानी मोतियों की तरह या हीरे जवाहरात की तरह। आर यू हैप्पी? वेरी, यानी क्या तुम खुश हो, बहुत ज़्यादा खुश हो? तो एना कहती है वेरी, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। A new life is beginning mother, यानी माँ अब हमारी एक नई ज़िंदगी शुरू होने वाली है। तो गैव जो होता है ना, गैले, वो भी बहुत ज़्यादा खुश हो, कहता है यस, हाँ ठीक कहा, रियली ये बात तो सच है, एवरीथिंग्स ऑल राइट नाउ, अब सब कुछ जो है वो ठीक हो गया है। Before the cherry orchard was sold we all were excited and we suffered, यानी कहता है कि जब ये cherry orchard सोल्ड नहीं हुआ था ना तो हम सब जो थे ना वो सफर्ड थे, यानी वो तकलीफ बर्दाश्त कर रहे थे और एक्साइटेड भी थे। अब एक्साइटेड का वर्ड उसने क्यों कहा है यहाँ पे? एक्साइटेड का वर्ड यहाँ पे उसने इसलिए यूज़ किया है क्योंकि उनके अंदर ना एक सस्पेंस था कि क्या पता हमारा cherry orchard जो है वो बच जाए, वो ना बिके, यानी एक सस्पेंस वाली सिचुएशन थी। तो इसलिए वो कह रहा है कि जब हमारा cherry orchard नहीं बिका था ना तब हम बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थे कि क्या पता ये ना ही बिके, लेकिन अब ये जो है ये बिक गया है। एंड देन, और फिर क्या हुआ कि when the question was solved once and for all, और जब हमारा ये जो मतलब cherry orchard जो है बिक गया है, यानी ये जो सवाल जो था जो कि हमें तंग कर रहा था कि cherry orchard जो है वो पता नहीं आ, मतलब बिकेगा या नहीं बिकेगा, तो वो अब बिक गया है और हमारी ये जो टेंशन थी वो ख़त्म हो गई है। वंस एंड फॉर ऑल जो है ना ये भी एक टर्म है जिसका मतलब होता है परमानेंटली, यानी कोई चीज़ जो है वो परमानेंटली ख़त्म हो गई है। वी ऑल काम डाउन, यानी अब ये जो cherry orchard जो है वो बिक गया है तो हमें सुकून आ गया है। एंड इवन बिकेम चीयरफुल, और हम जो है वो अब बहुत ज़्यादा खुश भी हो गए हैं। I am a bank official now, यानी अब मैं जो हूँ ना वो एक बैंक में काम करने वाला बंदा हूँ। एंड अ फाइनेंशियर, फाइनेंशियर कहते हैं जो पैसों के साथ डील करता है। तो कहता है कि अब मैं बैंक के अंदर ना एक फाइनेंशियर हूँ। Red in the middle and you, red in the middle ये फिर उसका तकिया कलाम है, वो जो मतलब बिलियर्ड वाली गेम खेलता है ना तो उसकी लाइन उसने रिपीट की है कि रेड इन द मिडल, यानी वो मैंने बॉल मारी red in the middle. And you, फिर कहता है ए मेरी बहन Lyuba, for some reason or other, for some reason or other जो है ना ये भी एक ऐसी लाइन है जिसका मतलब होता है कि जो स्पीकर है ना वो जो बात करने वाला है ना उस बात के पीछे जो रीज़न है उस रीज़न के बारे में इस स्पीकर को कंफर्म नहीं पता कि इस बात का रीज़न क्या है। तो यहाँ पे वो कहता है कि ल्यूबा यानी मेरी बहना कि मुझे नहीं पता कि लुक बेटर, यानी तुम अपना पहले से ज़्यादा अच्छी लगती हो, there is no doubt about it, यानी इसमें कोई भी शक नहीं है और इस बात का रीज़न मुझे नहीं पता कि ऐसा क्यों है, लेकिन तुम पहले से ना ज़्यादा अच्छी लगती हो, यानी ज़्यादा बेटर लग रही हो। तो ल्यूबा कहती है यस, हाँ ये तुमने ठीक कहा, माई नर्व्स आर बेटर, यानी अब मुझे अंदर से सुकून है। माई नर्व्स का मतलब है कि यानी मेरी जो अंदर जो टेंशन थी ना वो अब ख़त्म हो गई है। इट्स ट्रू, ये सच है।
She puts on her coat and hat फिर वो अपना कोट पहनती है और हैट पहनती है। फिर कहती है आई स्लीप वेल यानी आज रात मैं अच्छी तरह से सोई। Take my luggage out Yasha Yasha मेरा सामान बाहर लेकर जाओ। It's time यानी टाइम हो गया है। टू एनिया फिर वो अपनी बेटी से कहती है एनिया से माई लिटिल गर्ल यानी मेरी छोटी बेटी we will soon see each other again यानी बहुत जल्द हम दोनों एक दूसरे को दोबारा देखेंगे। I am off to Paris मैं पेरिस जा रही हूँ। I live there on the money your grandmother from Yaroslavl sent along to buy the estate यानी मैं पेरिस जा रही हूँ और वहाँ पर जाकर ना मैं उन पैसों के ऊपर गुजारा करूँगी जो कि तुम्हारी येरोस्लेव के अंदर रहने वाली दादी ने हमारे पास इस स्टेट को ख़रीदने के लिए भेजे थे। और अगर आपको याद हो तो वो कितने थे? मे बी वो पंद्रह हज़ार रूबल्स थे। ब्लेस हर यानी खुदा उसका भला करे, उसने पैसे भेज दिए। Though it won't last long लेकिन अगरचे यानी ये जो पैसे हैं ये ज़्यादा देर नहीं रहेंगे, लेकिन फिर भी खुदा उसका भला करे और मैं उन पैसों के ऊपर गुजारा करूँगी पेरिस जाकर। तो एना जो होती है वो कहती है you will come back soon soon mother यानी माँ आप अभी तो पेरिस जा रही हैं, लेकिन मैं आपसे वादा करती हूँ कि आप बहुत जल्द बहुत जल्द आप वापस आएंगी। वोंट यू क्या आप वापस नहीं आएंगी? I will get ready यानी मैं अब तैयारी करूँगी and pass the exam at higher school और हायर स्कूल ये स्कूल का नाम होगा कि वहाँ पर मैं अच्छे नंबरों से एग्ज़ाम जो है, इम्तिहान जो है पास करूँगी एंड then I will work और फिर मैं मेहनत करूँगी, काम करूँगी एंड हेल्प यू और आपकी मदद करूँगी। We will read all sorts of books to one another यानी हम माँ बेटी जो है ना वो हर तरह की किताबें जो है टू वन अनदर यानी एक दूसरे को पढ़कर सुनाएंगी। वोंट वी क्या हम ऐसा नहीं करेंगी? किसेस हर मदर्स हैंड्स फिर वो अपनी माँ के हाथों को चूमती है और कहती है we will read in the autumn evenings यानी हम ना ख़िज़ां की शामों के अंदर किताबें पढ़ेंगे। We will read many books हम बहुत सारी किताबें पढ़ेंगे। And a beautiful new world will open up before us और एक बहुत ही खूबसूरत दुनिया जो है वो हमारे सामने खुलेगी, यानी हमारे सामने आएगी। थॉटफुली फिर वो सोचते हुए कहती है यू विल कम मदर हाँ माँ तुम वापस ज़रूर आओगी। तो Lubov कहती है I will come हाँ मैं वापस आऊँगी माय डार्लिंग यानी मेरी बेटी मैं ज़रूर वापस आऊँगी। एम्ब्रेसेस हर फिर वो उसको गले लगा लेती है। एंटर Lophakin, Lophakin एंटर होता है। Charlotta is singing to herself Charlotta जो होती है वो अपने आप से गाना गा रही होती है। तो गैब की लाइन है वो कहता है Charlotta is happy she sings यानी चार्लोटा जो है वो तो बहुत ज़्यादा खुश है, देखो वो गाना गा रही है। चार्लोटा जो होती है ना takes a bundle looking like a wrapped up baby यानी अब वो फिर से जाने से पहले एक आखिरी मैजिक ट्रिक उनको दिखा रही है कि उसने ना एक बंडल यानी उसने ना एक बंडल सा होता है, यानी एक कोई कपड़ों की गठरी टाइप ना एक चीज़ होती है वो उसने उठाई होती है और वो एक ऐसे लग रहा होता है कि जैसे किसी ने ना एक छोटे बच्चे को कपड़ों के अंदर लपेट के उठाया हुआ हो और कहती है my little baby bye bye यानी मेरे प्यारे बच्चे bye bye. The baby seems to answer और ऐसे लगता है कि जैसे वो बच्चा जो होता है ना वो जवाब दे रहा होता है, वहाँ वहाँ जो बच्चे की आवाज़ होती है, तो इस तरह से रोते हुए वो जवाब देता है। ये वही ट्रिक है जो कि मैंने आपको पहले बताई थी कि वो जो जादूगर होते हैं ना वो इस तरह से परफॉर्म करते हैं ट्रिक, ऐसे लगता है कि जैसे कोई और कैरेक्टर जो है उसकी आवाज़ आ रही है लेकिन असल में वो उस जादूगर की ही आवाज़ होती है। तो कहती है hush my nice little boy यानी चुप हो जाओ चुप हो जाओ मेरे प्यारे छोटे बेटे।
और फिर से वो जो उआ उआ की आवाज़ होती है बच्चे की वो आती रहती है और कहती है I am so sorry for you, यानी मुझे बहुत ज़्यादा दुख है तुम्हारे लिए। थ्रोज द बंडल बैक, फिर ना वो उस बंडल को नीचे फेंक देती है और कहती है so please find me a new place, यानी मेहरबानी करके मुझे कोई नई जगह ढूंढ दें। I can't go on like this, यानी मैं इस तरह से इस घर से नहीं जा सकती। तो Lophakin कहता है we will find one Charlotta Ivanovna, यानी चार्लोटा इवानोवना हम तुम्हारे लिए एक नई जगह ज़रूर ढूंढेंगे। डोंट यू बी अफ्रेड, यानी तुम्हें डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो गैव जो होता है वो कहता है एवरीबडी इज लिविंग अस, यानी हर कोई जो है वो हमें छोड़कर जा रहा है। Varya is going away, Varya जो है वो भी यहाँ से जा रही है। We have suddenly became unnecessary, अचानक ही यानी हम लोग जो हैं वो अनइम्पोर्टेंट बन गए हैं, यानी अचानक ऐसे हो गया कि जैसे हमारी कोई वैल्यू ही नहीं है, ये यहाँ पे गैव कह रहा है। तो चार्लोटा की लाइन वो कहती है I have nowhere to live in town, यानी मेरे लिए टाउन के अंदर रहने में कोई भी जगह नहीं है, यानी मेरे लिए टाउन के अंदर कोई भी जगह नहीं है जहाँ पर मैं रह सकूँ। आई मस्ट गो अवे, यानी मुझे यहाँ से चले जाना होगा। हम्स, फिर वो कोई गाना गाती है और कहती है नेवर माइंड, कोई बात नहीं, यानी मुझे कोई जगह नहीं मिल रही ना, कोई बात नहीं, मैं खुद ही जगह ढूंढ लूँगी। तो इंटर पिस्टिन, पिस्टिन वहाँ पे आता है, Lophakin के लाइन में कहता है नेचर्स मार्वल, यानी कुदरत का करिश्मा, देखो पिस्टिन आया है। तो पिस्टिन जो होता है ना पफिंग, यानी वो तेज तेज सांस ले रहा होता है और कहता है ओह let me get my breath back, यानी रुको थोड़ी देर मुझे सांस लेने दो। I am faked out, यानी मेरी सारी एनर्जी जो है वो ज़ाया हो गई है, या इसका मतलब है कि यानी मुझे बहुत ज़्यादा सांस चढ़ी हुई है। My most honoured give me some water, अब ये लाइन उसने किसी नौकर को कही होगी, मे बी यशा को कही होगी या फिर डनिशा को कही होगी कि यानी मेरे प्यारे नौकर मुझे थोड़ा सा पानी तो ला के दो। तो गैव जो होता है ना वो कहता है कम फॉर मनी व्हाट, यानी क्या तुम फिर से पैसों के लिए आए हो यार। I am your humble servant, यानी मैं तुम्हारा एक हम्बल सा नौकर हूँ, एंड इसलिए I am going out of the way of temptation, इसलिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ क्योंकि मैं यहाँ पर रहा तो मुझे टेम्पटेशन यानी मुझे गुस्सा आएगा और मैं नहीं चाहता कि मुझे गुस्सा आए। अब ये जो यहाँ पे लाइन थी ना I am your humble servant, ये एक ऐसी लाइन है कि जब आप अगले बंदे से अग्री कर रहे होते हैं, यानी अगले, अगले बंदे ने आपको कोई बात कही है और आप उससे अग्री कर रहे हैं कि हाँ भाई मैं तेरी तेरी बात मानता हूँ, तो तब आप ये वाली लाइन कहते हैं। लेकिन यहाँ पे गैव जो है वो तो उसका ऑपोजिट कर रहा है, तो यहाँ पे ये आयरॉनिकल लाइन है, यानी आयरनी यूज़ की है गैव ने कि मतलब मैं तुम्हारा हम्बल सर्वेंट हूँ लेकिन मैं अब तुम्हें और पैसे नहीं दे सकता, इसलिए मैं यहाँ से जा रहा हूँ, कहीं मुझे दोबारा गुस्सा ना आ जाए। एग्जिट, वो वहाँ से चला गया। तो पिस्टिन की लाइन में वो कहता है I have not been here for ever so long. तो पिस्टिन कहता है कि तुम्हें मतलब तुम लोगों को डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं अब यहाँ पर ज़्यादा देर नहीं रहने वाला। डियर मैडम, यानी उसने Lubov से ये बात कही। तो टू Lophakin, Lophakin से फिर कहता है यू हियर, यानी ओ तुम यहाँ पर हो, ग्लैड टू सी यू, यानी तुम्हें देखकर बहुत ज़्यादा खुशी हुई। मैन ऑफ इमेंस ब्रेन, यानी ए बहुत बड़े दिमाग के मालिक आदमी। टेक दिस, ये लो, टेक इट, ये लो, ये लो।
गिव्स Lophakin मनी, Lophakin को वो पैसे देता है और कहता है ये लो पैसे रखो अपने। 400 रूबल्स, यानी ये 400 रूबल्स हैं। दैट लीव्स 840, और अब मुझे तुम्हें सिर्फ 840 रूबल हैं जो कि बाकी तुम्हें देने हैं। तो Lophakin जो होता है shrugs his shoulders in surprise, यानी वो हैरान होकर अपने कंधों को हिलाता है और कहता है as if I were dreaming, यानी मुझे लगता है कि शायद मैं कोई सपना देख रहा हूँ। यानी वो बंदा जो कि सबसे उधार मांगता रहता था आज वो हमें खुद पैसे दे रहा है, ये कैसे हो गया? Where did you get this from, यानी तुम्हें ये पैसे कहाँ से मिले? तो पिस्टिन कहता है स्टॉप, रुको ज़रा, इट्स हॉट, यानी यहाँ पर थो-, थोड़ी बहुत गर्मी है, यानी मैं बाहर था तो वहाँ पर सर्दी थी और यहाँ पर तो काफ़ी गर्मी है, रुको ज़रा, यानी मुझे अपना कोट उतार लेने दो। फिर कहता है a most unexpected thing happened, यानी मेरे साथ ना एक बहुत ही अनएक्सपेक्टेड थिंग, यानी ऐसी चीज़ जो कि मैंने सोची ही नहीं थी, यानी एक गैर तवक्को वाली चीज़ जो है ना वो मेरे साथ हुई। वो क्या थी कि सम इंग्लिश मैन, यानी कुछ अंग्रेज़ लोग जो थे ना, केम अलोंग, यानी वो मेरी जगह पर आए, केम अलोंग का मतलब है यानी मेरे पास आए, मेरे घर पर आए, and found some white clay on my land, और उनको ना मेरी ज़मीन के ऊपर ना, अ, सफ़ेद मट्टी जो थी वो मिल गई। टू Lubov एंड्रिएवना, फिर वो Lubov एंड्रिएवना से कहता है and here's 400 for you, यानी Lubov एंड्रिएवना ये रहे, आपके लिए भी मैं 400 रूबल लेकर आया हूँ, ब्यूटीफुल लेडी, यानी ब्यूटीफुल लेडी आपके लिए भी मैं पैसे लेकर आया हूँ। गिव्स हर मनी, उसको वो पैसे देता है और कहता है give you the rest later, और बा-, बाकी जो बच गए ना मेरे पैसे जो कि मतलब मैंने आपको देने हैं वो मैं आपको बाद में दूंगा। ड्रिंक्स वाटर, फिर वो जो जिस सर्वेंट को उसने पानी के लिए कहा था वो सर्वेंट पानी लेकर आता है और वो पानी पीता है और फिर कहता है just now a young man in the train was saying that, uh, some great philosopher advises us all to jump off roofs. अब ये वो कोई मतलब रैंडम सी लाइन है जो कि वो उनको बता रहा है कि अभी अभी जब मैं ट्रेन में आ रहा था ना तो एक नौजवान लड़का था जो कि दूसरे लोगों को ट्रेन के अंदर कह रहा था कि एक फ़िलासफ़र है जो कि हमें एडवाइस करता है, जिसने हमें एडवाइस की है यानी नसीहत की है कि हम सब लोगों को छत से कूद जाना चाहिए। जंप, यानी हाँ वो कहता है कि हमें जंप कर लेना चाहिए। ही सेज, यानी उस लड़के ने कहा कि हमें हाँ जंप कर लेना चाहिए। एंड दैट्स ऑल, और यही बात है जो कि मैं तुम लोगों को बताना चाहता था। एस्टॉनिश्ड, फिर वो हैरान होता है और कहता है to think of that now, यानी क्या बात है, यानी क्या लड़के ने उस बात कही है, यानी उस लड़के ने जो बात कही है कि फिलोसफर ने कहा कि हम सबको छत से कूद जाना चाहिए, ये कितनी कमाल की बात है जो कि मैं तुम लोग को बताना चाहता था। मोर वाटर, यानी वो फिर से थोड़ा सा उससे पानी मांगता है कि थोड़ा सा पानी और लेकर आओ। तो Lophakin कहता है who were these English man, यानी वो इंग्लिश मैन कौन थे? तो Lophakin इसके जवाब में कहता है I have leased off the land with a clay to them for 24 years, यानी मैंने उन लोगों को ना 24 साल के लिए अपनी वो जो ज़मीन है और उस ज़मीन के ऊपर जो, अ, सफ़ेद मट्टी है उस ज़मीन को और सफ़ेद मट्टी को ना 24 सालों के लिए किराए पर उन लोगों को दे दिया है।
नाउ एक्सक्यूज मी, अब मुझे माफ़ करना, आई हैव नो टाइम, मेरे पास टाइम नहीं है। आई मस्ट रन ऑफ, मुझे यहाँ से जाना होगा। I must go to Novikov and to Kardamonov, यानी ये दो जगह हैं जहाँ पर मुझे जाना होगा। I owe them all money, क्योंकि वहाँ पर जो लोग हैं मैंने उनको भी, उनसे भी उधार लिया था और उनको भी अब जाके मुझे पैसे देने हैं। ड्रिंक्स, फिर वो पानी पीता है और कहता है गुड बाय, ठीक है, I will come in on Thursday, यानी मैं थर्सडे को दोबारा आऊँगा। Lubov कहती है we are just off to town and tomorrow I go abroad. तो Lubov कहती है कि पिस्चिन तुम कह रहे हो ना कि तुम थर्सडे को हमारे पास दोबारा वापस आओगे, लेकिन हम तो आज टाउन जा रहे हैं और कल हम वहाँ से अब्रॉड यानी पेरिस चले जाएंगे। तो पिस्चिन कहता है एगिटेटेड, यानी वो थोड़ा सा परेशान होता है, वो हैरान होता है कि मतलब ये क्या कह रहे हैं। कहता है व्हाट, क्या, वाई टू टाउन, यानी आप लोग टाउन क्यों जा रहे हैं। फिर थोड़ी देर वो चुप होता है और कहता है अच्छा। फिर ना वो मतलब सारे हालात को देखता है कि फर्नीचर साइडों पे लगा हुआ है, सब ने तैयारी की हुई है। कहता है आई सी फर्नीचर, अच्छा अच्छा मुझे फर्नीचर नज़र आ रहा है, ट्रंक्स यानी ये जो संदूक है वो भी यहाँ पर पड़े हुए हैं। वेल, कोई बात नहीं, नेवर माइंड, यानी मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्राइंग, फिर सो फिर ना वो रोते हुए कहता है नेवर माइंड, कोई बात नहीं। These Englishmen are man of immense intellect. फिर वो कहता है कि ये जो इंग्लिश मैन हैं जिनको मैंने किराए पर ज़मीन दी है वो काफ़ी ज़हीन आदमी है। नेवर माइंड, कोई बात नहीं। अब ये जो नेवर माइंड यहाँ पे वर्ड आ रहा है ना, इस वर्ड का मतलब है कि यानी वो बारी बारी सब लोगों के पास जा रहा है और उनसे हाथ मिला के उनको गुड बाय कह रहा है कि नेवर माइंड यानी कोई बात नहीं, बी हैप्पी, खुश रहना, गॉड बी हेल्प यू यानी खुदा तुम्हारी मदद करे। नेवर माइंड, फिर से वो किसी और से मिला और कहता है नेवर माइंड यानी कोई बात नहीं, everything in this world come to an end, यानी इस दुनिया के अंदर हर जो चीज़ है ना वो एक ना एक दिन ख़त्म हो जाती है। Kisses Lubov Andreyevna's hand, फिर वो एंड्रिएवना के हाथ को किस करता है और कहता है and if you should happen to hear that my end has come, just remember this old horse and say there was one such and such a Semyonov Pischin, God bless his soul.
यहाँ पर पिस्चिन कहता है कि Lubov, अब जबकि तुम पेरिस जा रही हो और तुम अब वापस भी नहीं आओगी, तो अगर तुम्हें वहाँ पर रहते हुए कभी भी ये खबर मिले ना कि मैं पिस्चिन जो हूँ वो मर गया हूँ, तो बस याद रखना कि तुम एक पुराने घोड़े जैसे आदमी को जानती थी और तुम ये कहना कि तुम एक कमाल के बंदे को जानती थी जिसका नाम साइमन पिस्चिन था और खुदा उसकी सोल को ब्लेस करे, बस इतना कह देना।
Wonderful weather, यानी आज मौसम कितना अच्छा है। यस, हाँ ठीक है। एग्जिट डीपली मूव्ड, यानी वो मतलब बहुत ज़्यादा दिखा रहा होता है कि मतलब उससे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ रहा है उनके जाने से, और फिर वो वहाँ से चला जाता है। But returns at once and says in the door, लेकिन वो फिर से वापस आता है और दरवाजे में खड़ा होकर कहता है Dashenka सेंड हर लव, यानी मैं जा तो रहा हूँ लेकिन मेरी बेटी जो थी उसने भी आपको सलाम कहा था। एग्जिट ये कहने के बाद वहाँ से चला गया। तो Lubov जो होती है वो कहती है नाउ वी कैन गो, अब हम यहाँ से जा सकते हैं। आई हैव टू एंजाइटीज, यानी मेरी ना दो परेशानियां हैं। The first is poor fears, पहली तो ये है कि मेरी सबसे बड़ी जो परेशानी है वो बेचारा फियर्स है। लुक एट हर वॉच, वो अपनी घड़ी की तरफ देखते हुए कहती है we have still five minutes, यानी हमारे पास अभी पाँच मिनट हैं। और फिर एना जो होती है ना वो कहती है mother Firs has already been sent to the hospital, यानी माँ फियर्स जो है ना उसको पहले ही अस्पताल भेज दिया गया है। Yasha sent him off this morning, यानी यशा ने उसको अस्पताल आज सुबह ही भेज दिया है। तो Lubov कहती है द सेकंड इज वरिया, यानी मेरी जो दूसरी परेशानी है ना वो वरिया है। She is used to getting up early and to work, यानी उसको आदत थी कि वो सुबह जल्दी उठती थी और काम करती थी। एंड नाउ, और अब she is no work to do, she is like a fish out of water, और अब उसके पास कोई भी काम करने को नहीं है और वो एक ऐसी मछली की तरह है जो कि पानी से बाहर होती है। She is grown thin and pale, यानी वो कमज़ोर हो रही है और उसका रंग जो है वो भी येलो हो रहा है। एंड she cries, और वो रोती है, पुअर थिंग, यानी बेचारी मेरी लड़की। पॉज, फिर वो चुप होती है और कहती है you know very well Ermolai Alexeyevich, यानी Lophakin से कह रही है कि Lophakin तुम अच्छी तरह से जानते हो that I used to hope to marry her to you, यानी मैं ये उम्मीद करती थी कि तुम उससे शादी करोगे। And I suppose you are going to marry somebody, और मुझे उम्मीद है कि तुम किसी ना किसी से शादी ज़रूर करोगे। विस्पर्स टू एनिया, फिर वो एनिया से विस्पर करती है, यानी कान के अंदर उसको कुछ कहती है। Who nods to Charlotta, और एनिया जो होती है वो आगे चार्लोटा से कुछ कहती है। And they both go out, और वो दोनों वहाँ से चली जाती हैं। यानी ऑब्वियसली बात है कि Lubov ने एनिया को कहा होगा कि तुम चार्लोटा को यहाँ से लेकर चली जाओ, इसलिए एनिया ने चार्लोटा को कहा और वो दोनों वहाँ से चली गई। और फिर Lubov कहती है शी लव्स यू, यानी वरिया जो है वो तुमसे प्यार करती है। शी इज़ योर सॉर्ट, यानी वो तुम्हारी किस्म की एक लड़की है। And I don't understand, I really don't, यानी मुझे समझ नहीं आती, मुझे सच में समझ नहीं आ रही कि why you seem to be keeping away from each other, कि तुम दोनों एक दूसरे से इस तरह से अलग क्यों रह रहे हो। I don't understand, मुझे समझ नहीं आ रही। तो Lophakin कहता है टू टेल द ट्रूथ, अगर मैं आपको सच बताऊँ ना, I don't understand it myself, तो मुझे भी अपने आप, अपने आप की ना समझ नहीं आती। इट्स ऑल सो स्ट्रेंज, यानी ये बहुत ही ज़्यादा अजीब है। इफ़ देयर स्टिल टाइम, अगर अभी भी टाइम है ना, I will be ready at once, तो मैं ना जल्दी से ना तैयार हो जाता हूँ। लेट्स गेट इट ओवर, यानी इस चीज़ को अभी ख़त्म करते हैं यहाँ पर, once and for all. Once and for all ये पहले भी टर्म आई थी, मैंने बताया था कि इसका मतलब है परमानेंटली, यानी इस चीज़ को ना हम अब पूरी तरह से ख़त्म कर देते हैं इस मामले को। I don't feel as if I could ever propose to her without you, यानी मुझे लगता है कि मैं कभी भी आपकी मदद के बगैर या आपके बगैर ना वरिया को कभी भी प्रपोज नहीं कर पाऊंगा। Lubov कहती है एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया, it's only take a minute, I will call her, यानी सिर्फ एक मिनट लगेगा, मैं जल्दी से ना उसको बुलाती हूँ। तो Lophakin जो होता है ना वो कहता है the champagne is very appropriate, यानी अब जो मैं काम करने जा रहा हूँ ना इसके लिए मुझे शैम्पेन की ज़रूरत पड़ेगी, यानी शैम्पेन मुझे पी लेनी चाहिए, ये मेरे लिए अब ठीक होगी। लुकिंग एट द टम्बलर्स, फिर वो जब टम्बलर्स की तरफ देखता है ना, उन बड़े बड़े गिलासों की तरफ देखता है जिसमें शराब डाल के पीते हैं, दे आर एम्प्टी, कहता है ये तो खाली हैं, समबडी इज ऑलरेडी ड्रंक देम, यानी किसी ने सारी शराब पी ली। यशा कर्व्स, यानी यशा जो होता है ना वो खांसता है।
और यानी वो खांस के ये बताता है कि उसने सारी शराब पी ली। तो Lophakin कहता है I call that licking it up. अब लिकिंग इट अप का मतलब होता है कि मतलब चाट के साफ करना किसी चीज़ को, यानी कतरा कतरा करके यूज़ करना। जो यहाँ पे Lophakin कह रहा है कि मैंने तुम्हें कहा था कि थोड़ी सी शराब पीना और तुम सारी गटक गए। तो Lubov जो होती है फिर वो एनिमेटेड, यानी वो बहुत ज़्यादा जोश में आ जाती है और कहती है एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया Lophakin, we will go out, Yasha Alice, यानी अब हम यहाँ से जाते हैं। कहती है यशा एलिस, एलिस का मतलब होता है गो या फिर कम, ये भी फ्रेंच का वर्ड है। तो कहती है यशा आ जाओ, I will call her in, यानी मैं वरिया को बुलाती हूँ। एट द डोर, फिर वो दरवाजे पे जाती है और कहती है Varya leave that and come here, यानी तुम जो भी कर रही हो छोड़ो उसे और यहाँ पर आओ, कम इधर आ जाओ। एग्जिट विथ यशा, फिर वो यशा के साथ वहां से चली जाती है। तो Lophakin की लाइन है, वो कहता है लुक्स एट हिज वॉच, यानी वो अपनी घड़ी की तरफ देखता है और कहता है यस, हाँ यही वक्त है, यानी अब मुझे कुछ ना कुछ करना होगा। पॉज, फिर से वो थोड़ी देर के लिए चुप होता है। तो there is a restrained laugh behind the door, यानी दरवाजे के पीछे ना जो खड़े होते हैं, अब कौन खड़ा होता है, Lubov और यशा, यानी ये सब लोग वहां पर खड़े होते हैं, देख रहे होते हैं कि अब Lophakin जो है वो किस तरह से प्रपोज करेगा वरिया को। तो वो मतलब अपनी हंसी को रोक कर ना वहां पर खड़े होते हैं, या फिर यहाँ पे ये यशा की बात हो रही हो कि यशा जो है वो अपनी हंसी को रोक कर वहां पे खड़ा होगा। अब विस्पर, यानी खुसर फुसर हो रही होती है वहां पे। देन वरिया कम्स इन, वहां पर वरिया आती है। वरिया जो होती है ना looking at the luggage in silence, Varya जो होती है वो वहां पर आकर Lophakin से बात नहीं करती, वो आके सामान में कुछ ढूंढने लग पड़ती है और कहती है I can't seem to find it, यानी मुझे वो चीज़ नहीं मिल रही। Lophakin कहता है what are you looking for, यानी तुम क्या ढूंढ रही हो। वरिया कहती है I packed it myself and I don't remember, यानी मैंने खुद उसको पैक किया था और मुझे अब समझ नहीं आ रही कि वो चीज़ कहाँ पर है। तो पॉज, फिर से वो थोड़ी देर के चुप होती है। तो Lophakin कहता है where are you going to now Barbara Mikhailovna, अब ये उसका रशियन नेम है, किसका, वरिया का, कि वरिया अब तुम कहाँ पर जाने की तैयारी कर रही हो। तो वरिया कहती है आए मुझसे पूछ रहे हो, मैं जा रही हूँ टू द रेगुलिन्स। अब रेगुलिन्स जो है ये भी किसी फैमिली का नाम है जहाँ पर ये सर्व करने के लिए जा रही है वरिया। तो कहती है मैं रेगुलिन्स के पास जा रही हूँ। I have got an agreement to go and look after their house, यानी मैंने उनसे एक एग्रीमेंट किया है कि मैं उनके घर जाऊंगी और उनके घर की देखभाल करूंगी एज हाउस कीपर और समथिंग, यानी एक हाउस कीपर की तरह या फिर कुछ और बन के मैं वहां पर काम करूंगी। तो Lophakin कहता है इज दैट एट यशनेवो, यानी क्या ये जो रेगुलिन्स की फैमिली है ये यशनेवो में रहती है। यशनेवो जो है ये एक विलेज है वहां पर, तो उसके बारे में कह रहा है कि क्या ये जो फैमिली है जहां पर तुम जा रही हो ये यशनेवो में रहती है। इट्स अबाउट फिफ्टी माइल्स, यानी ये यहाँ से पचास मील दूर है। पॉज, फिर वो चुप होता है, यानी उसको समझ नहीं आ रही तो मैं क्या कहूँ। फिर कहता है so life in this house is finished now, अच्छा तो अब इस घर के अंदर तुम्हारी लाइफ जो है वो ख़त्म हो गई है, यानी तुम्हारा दाना पानी ख़त्म हो गया यहाँ पे। तो वरिया जो होती है ना लुकिंग एट द लगेज, वो अभी भी अपने सामान के अंदर ना कुछ ढूंढ रही होती है और कहती है Where is it, यानी वो कहाँ पर चली गई। परहैप्स, फिर कहती है हाँ शायद I have put it away in the trunk, यानी शायद मैंने उस चीज़ को संदूक के अंदर डाल दिया हो। फिर कहती है यस हाँ, there will be no more life in this house. फिर वो Lophakin की बात का जवाब देती है कि हाँ ठीक कहा तुमने, अब मेरे लिए इस घर में कोई भी जगह नहीं है। तो Lophakin कहता है and I am off to Kharkov at once, मैं भी बहुत जल्द यहाँ से Kharkiv जा रहा हूँ, बाय दिस ट्रेन, उसी ट्रेन से जिससे तुम लोग जा रहे हो। I have a lot of business on hand, यानी मेरे पास बहुत सारा काम है करने को। I am leaving Epikhodov here, यानी मैं एफिकोडोव को यहाँ पर छोड़कर जा रहा हूँ। I have taken him on, अब इस लाइन का मतलब है कि यानी मैंने उसको हायर कर लिया है। I have taken him on का मतलब है कि यानी मैंने उसको हायर कर लिया है एज अ केयर टेकर, किसको, एफिकोडोव को, किसका, इस घर का। तो Varya कहती है वेल वेल ठीक है, अच्छा किया एफिकोडोव को हायर कर लिया। तो Lophakin कहता है last year at this time the snow was already falling. तो अब बेचारा Lophakin उसको समझ नहीं आ रही मैं क्या बात करूं, तो वो फिर से मौसम की बात कर रहा है कि आखिरी साल क्या हुआ था कि इस टाइम के अंदर ना बर्फ़बारी पड़ना शुरू हो गई थी, if you remember, अगर तुम्हें याद हो, and now it's nice and sunny, और अब जो है वो मतलब पूरी तरह से सूरज निकला हुआ है, यानी पिछले साल इसी टाइम के अंदर बर्फ़बारी पड़ना शुरू हो गई थी, लेकिन आ, इस साल ना अभी तक सूरज निकला हुआ है और अच्छा मौसम है। ओनली इट्स रैदर कोल्ड, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत सर्दी तो है। There is three degrees of frost, यानी तीन डिग्री की धुंध जो है ना वो पड़ रही है। तो वह कहती है I did not look, यानी मैंने बाहर नहीं देखा, यानी मैंने नोटिस नहीं किया कि कितनी धुंध पड़ रही है। पॉज, फिर वो थोड़ी देर के लिए चुप होती है और कहती है एंड आवर थर्मोमीटर्स ब्रोकन, और हमारा थर्मोमीटर जो है वो भी टूटा हुआ है, इसलिए मुझे अंदाज़ा नहीं है कि कितने डिग्री की फ्रॉस्ट पड़ रही है। पॉज, अब फिर से वो भी चुप हो जाती है कि उसको समझ नहीं आ रही मैं बात क्या करूं, यानी दोनों एक दूसरे को पोज करना चाहते हैं लेकिन दोनों को समझ नहीं आ रही कि कौन पहले करे। तो वॉइस एट द डोर, तो दरवाजे के ऊपर किसी की आवाज़ आती है, एर्मोलाई अलेक्सियाविच, यानी Lophakin को कोई बुलाता है। Lophakin जो होता है ना as if he has long been waiting to be called, यानी वो ऐसे वहां से ना दिस मिनट, यानी वो कहता है कि अभी आया अभी आया, और एग्जिट क्विकली, और वो जल्दी से वहां से भाग जाता है। और यानी वो ऐसे वहां से भागता है कि जैसे वो कब से इंतज़ार कर रहा था कि कोई बंदा उसको जल्दी से आवाज़ दे और वो वहां से भाग जाए। तो Varya जो होती है ना सिटिंग ऑन द फ्लोर, वो फ्लोर के ऊपर बैठी होती है, puts her face on a bundle of clothes, यानी वो वहाँ पर कपड़े पड़े होते हैं उनके ऊपर अपना मुंह रख लेती है, एंड वीप्स जेंटली, और आहिस्ता आहिस्ता रोने लग पड़ती है। द डोर ओपन्स, दरवाज़ा खुलता है, Lubov Andreyevna enters केयरफुली, तो वहाँ पर Lubov Andreyevna वहाँ पर आती है और Lubov जो होती है ना वो कहती है वेल, यानी क्या तुम ठीक हो। पॉज, फिर वो चुप होती है और कहती है वी मस्ट गो, अब हमें यहाँ से चलना होगा। Varya जो होती है ना नॉट क्राइंग नाउ, अब वो रो नहीं रही होती, वाइप्स हर आइज, अपने आंसुओं को वो पोंछ लेती है और कहती है यस हाँ ठीक है, इट्स क्वाइट टाइम, टाइम तो हो गया है लिटिल मदर, अब हमें यहाँ से चलना होगा। I will get to the Ragulins today, यानी आज मैं रेगुलिन्स के पास जाऊंगी, if I don't miss the train, यानी अगर आज मैंने ट्रेन मिस ना की ना तो आज तो मैं रेगुलिन्स के पास पहुंच जाऊंगी, ये वो यहाँ पे कह रही है। तो फिर Lubov की लाइन है वो कहती है एट द डोर, यानी वो दरवाजे पे खड़ी हो जाती है और कहती है एनिया पुट ऑन योर थिंग्स, यानी एनिया अपना सामान बांध लो। एंटर एनिया देन गैव, फिर वहाँ पे एनिया आती है और फिर गैव आता है। चार्लोटा इवानोव्ना वो भी वहाँ पर आती है। Gaev wears a warm overcoat with a cap, Gaev जो होता है उसने एक अ, सर्दी से बचने वाला ओवरकोट पहना होता है और सर के ऊपर कैप पहनी होती है। A servant and drivers come on, तो अब स्टेज के ऊपर एक सर्वेंट आता है और ड्राइवर भी आते हैं वहाँ पर। Epikhodov bustles around the luggage, तो एफिखोडोव जो होता है वो भी सामान के पास इधर उधर भागना शुरू कर देता है। फिर वो कहती है now we can go away, अब हम यहाँ से जा सकते हैं। तो एने जो होती है ना जॉयफुली, वो बहुत ज़्यादा खुश होकर कहती है अवे, यानी हाँ अब हम यहाँ से जा सकते हैं। तो गैव जो होता है वो कहता है माय फ्रेंड्स, यानी मेरे दोस्तों, माय डियर फ्रेंड्स, मेरे प्यारे दोस्तों, कैन आई बी साइलेंट, यानी क्या मैं खामोश रहूं in leaving this house for ever more, यानी मैं इस घर से हमेशा के लिए जा रहा हूं छोड़कर, और क्या मैं अब भी खामोश रहूं। Can I restrain myself, क्या मैं अपने आप को रोक कर रखूं, यानी मेरे अंदर जो इमोशंस हैं, जो मैं बात करना चाहता हूं, क्या मैं उसको रोक कर रखूं। इन सेइंग फेयरवेल, यानी इस घर को अलविदा कहने के लिए मेरे अंदर जो बातें हैं क्या मैं उनको रोक कर रखूं। From expressing those feelings which now fill my whole being, यानी उन बातों को बताने से जिन्होंने मेरे अंदर पूरी तरह से होल बीइंग, यानी मेरे, मुझे ना पूरी तरह से फिल कर दिया, यानी मेरे अंदर पूरी तरह से एक एक्साइटमेंट भर दी है जिन बातों ने, क्या मैं उन बातों को यहाँ पर शो करने से रुक जाऊं, यानी अपने आप को रोक लूं, ये वो यहाँ पे कह रहा है। यानी अब ये यहाँ पे लाइन उसने क्यों कही, क्योंकि एनिया और वरिया जो थी ना वो बार बार उसको कहती थी कि आप फजूल बातें ना किया करें, तो इसलिए वो यहाँ पे एक तरह से क्वेश्चन कर रहा है कि क्या मैं अब भी मतलब अपने एक्सप्रेशन शो करने के लिए बातें ना करूं। तो एनिया जो होती है ना इम्प्लोरिंगली, यानी वो मतलब रिक्वेस्ट करते हुए कहती है अंकल, यानी अंकल आप कर सकते हैं, यानी आप बात कर सकते हैं। वरिया जो होती है वो भी कहती है अंकल यू शुड नॉट, यानी हाँ आपको चुप नहीं रहना चाहिए आपको, क्योंकि अब आप आखिरी बार यहाँ से जा रहे हैं तो हम आपको कुछ नहीं कहेंगे, आपने जो भी कहना है आप कह लें। तो गैव जो होता है ना स्टूपिडली, वो बेवकूफ़ों की तरह कहता है double the red in the middle, यानी वही अपना तकिया कलाम, आई विल बी क्वाइट, यानी कोई बात नहीं मैं चुप रहूंगा, मुझे कुछ नहीं कहना। एंटर ट्रिफमफ देन लॉफकिन, फिर ट्रिफमफ वहाँ पे आता है और लॉफकिन भी आता है। तो ट्रिफमफ की लाइन है वो कहता है well it's time to be off, यानी टाइम हो गया, अब हमें यहाँ से जाना होगा। लॉफकिन कहता है एफिखोडोव माई कोट, यानी एफिखोडोव मेरा कोट लेकर आओ। तो Lubov जो होती है ना वो कहती है I will sit here one more minute, यानी मैं एक और मिनट यहाँ पर बैठना चाहती हूँ। It's as if I had never really noticed what the walls and ceilings of this house were like, यानी कहती है कि मुझे ऐसे लग रहा है कि जैसे मैंने आज से पहले ना इस घर की दीवारों को और इस घर की जो सीलिंग है उसको मैंने देखा ही नहीं कि वो किस तरह से है, और अब मैं जो हूँ ना वो इस घर की दीवारों पर, घर की छत पर लालची लोगों की तरह बार बार देख रही हूँ। विद सच टेंडर लव, यानी अपने दिल के अंदर बहुत ही ज़्यादा मासूम प्यार के साथ मैं घर की छत और, अ, सीलिंग को देख रही हूँ।
यानी अपने दिल के अंदर बहुत ही ज़्यादा प्यार के साथ ना मैं घर की छत को और दीवारों को देख रही हूँ। तो गैव कहता है I remember मुझे याद है when I was six years old जब मैं छः साल का था ऑन ट्रिनिटी संडे तो ईस्टर के बाद जो पचासवां दिन होता है ना, पचासवें दिन को जो संडे आता है, उस दिन में ना वो ट्रिनिटी वाला जो त्यौहार होता है उसको मनाते हैं। तो यहाँ पे गैप जो है वो यही कह रहा है कि ट्रिनिटी वाला जो संडे था ना, उस दिन जब मैं छः साल का था, मुझे याद है कि I sat at this window मैं इस खिड़की के पास बैठा था and looked and saw my father going to church यानी मैं यहाँ पर बैठा हुआ था और मैं अपने बाप को चर्च की तरफ जाते हुए देख रहा था। तो Lubov जो होती है वो कहती है have all the things been taken away यानी क्या सारा सामान जो है वो यहाँ से ले जाया जा चुका है, यानी क्या सारा सामान ले गए हैं नौकर जो है। तो Lophakin कहता है यस हाँ ऑल I think यानी मुझे लगता है कि हाँ सारा सामान यहाँ से चला गया है। टू एफिखोडफ फिर वो एफिखोडफ से कहता है पुटिंग ऑन his coat यानी अपना कोट पहनते हुए कहता है you see that everything is quite straight Effikhodov यानी एफिखोडफ तुम यहाँ पर ध्यान रखोगे कि हर चीज़ ठीक रहे। एफिखोडफ जो होता है ना हॉर्सली हॉर्सली का मतलब होता है बंदा ऐसे आवाज़ निकाले जैसे उसका गला खराब होता है। तो एफिखोडफ भी इस तरह से आवाज़ निकालते हुए कहता है you may depend upon me Ermolai Alexeyevich यानी Lophakin तुम मेरे ऊपर भरोसा कर सकते हो। तो Lophakin कहता है what's the matter with your voice यानी तुम्हारी आवाज़ को क्या हुआ। एफिखोडफ कहता है I swallowed something just now यानी मैंने अभी अभी कोई चीज़ निगली है और I was having a drink of water तो अभी मैं पानी पी कर आया था तो इसलिए मेरा गला ऐसे है। तो यश जो है ना सस्पिशियसली यानी वो सस्पिशियसली यानी वो शक करते हुए कहता है what manners यानी तुम्हें तो बिल्कुल भी तमीज़ नहीं है। एफिकोडफ का मजाक उड़ाते हुए कह रहा है। तो Lubov जो होती है ना वो कहती है we go away चलो अब हम यहाँ से चलते हैं and not a soul remains behind और अब हमारी यहाँ पर कोई भी रूह जो है वो बाकी नहीं रहेगी, यानी हमने यहाँ पे अपना सारा सामान जो है वो उठा लिया है। तो Lophakin जो होता है वो कहता है टिल the spring हाँ मैं भी जो हूँ ना वो स्प्रिंग तक यहाँ से जा रहा हूँ, यानी स्प्रिंग के मौसम के बाद मैं यहाँ पर वापस आ जाऊँगा। तो वरे जो होती है ना drags an umbrella out of a bundle यानी वो कपड़ों में से ना एक अम्ब्रेला यानी छाता जो होता है वो निकालती है and seems to be waving it about और ऐसे लग रहा होता है जैसे वो उस छाते को घुमा रही है। Lophakin appears to be frightened और Lophakin जो होता है वो डरा हुआ लग रहा होता है, यानी जब वरिया जो होती है ना वो छाते को घुमाती है तो Lophakin जो होता है वो डरा हुआ लग रहा होता है, यानी वो डर जाता है कि शायद ये मुझे छाते से मारेगी। वो कहता है what are you doing यानी तुम क्या कर रही हो, I never thought यानी मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि तुम मुझे मारोगी। तो ट्रिफो जो होता है ना वो कहता है कम अलोंग चलो चलते हैं यहाँ से, let's take our seats यानी चलो अब जाके हम घोड़ा गाड़ी में अपनी अपनी सीट पर बैठते हैं, it's time, time हो गया है, the train will be in directly यानी ट्रेन जो है वो बहुत जल्द आती ही होगी। वरे जो होती है ना वो कहती है Peter here they are your goloshes by that trunk यानी पीटर ये लो तुम्हारे गोलोशेज जो थे ना वो इस संदूक के साथ पड़े हुए थे, इन टीयर्स। फिर वो उसके आंसू निकल आते हैं और कहती है and how old and dirty they are और तुम्हारे गैलोशेज जो हैं वो कितने गंदे हो गए हैं और पुराने हैं। तो ट्रिफो जो होता है वो पुटिंग देम ऑन यानी वो उन गैलोशेज को अपने जूतों के ऊपर पहन लेता है और कहता है कम ऑन चलो चलो टाइम हो गया, चले चलते हैं यहाँ से। तो गैव जो होता है ना डीपली मूव्ड यानी वो बहुत ही ज़्यादा अंदर से वो दिखा रहा था कि जैसे उसको बहुत ज़्यादा तकलीफ हो रही है और नियरली क्राइंग वो रोने ही वाला होता है और कहता है the train The station cross in the middle, a white double in the corner, यानी ट्रेन भी आने वाली है, स्टेशन पर भी जाना है। और फिर वो अपना तकिया कलाम, वो जो मिडिल वाली लाइन होती है ना, वो फिर से बोलता है। तो Lubov कहती है लेट्स गो, चलो चलते हैं यहाँ से। Lophakin कहता है आर यू ऑल हियर, यानी क्या सिर्फ तुम लोग ही बाकी हो, बाकी सब चले गए यहाँ से। देयर इज नोबडी एल्स, क्या बाकी कोई है तो नहीं यहाँ पे। Locks the side door on the left, यानी उसके लेफ्ट पर जो साइड वाला डोर होता है उसको वो ताला लगा देता है, यानी लॉक लगा देता है। There is a lot of things in there, यानी कहता है कि इस कमरे के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं इसलिए मैं ताला लगा रहा हूँ इसको। I must lock them up, कहता है कि मुझे ना इसीलिए यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं इसीलिए मुझे उनको यहाँ पर लॉक लगा कर रखना पड़ रहा है। कम, चलो अब यहाँ से चलते हैं। एने कहती है गुड बाय होम, यानी प्यारे घर, good bye, good bye old life, यानी अब मेरी पुरानी ज़िंदगी, गुड बाय। तो ये कहने के बाद ट्रिफम जो होता है वो कहता है वेलकम न्यू लाइफ, यानी खुश आमदीद नई ज़िंदगी, एग्जिट विद एनिया, फिर वो एनिया के साथ वहाँ से चला जाता है। Varya looks round the room, Varya जो होती है वो भी कमरे में इधर उधर देखती है एंड गोज आउट स्लोली, और आहिस्ता आहिस्ता वहाँ से चली जाती है। यशा, यशा भी वहाँ से चला जाता है एंड चार्लोटा, और चार्लोटा जो होती है ना विद हर लिटिल डॉग, अपने छोटे डॉग के साथ गो आउट, वो भी वहाँ से चली जाती है। तो Lophakin जो होता है ना वो कहता है टिल द spring then, यानी ठीक है मैं भी जब तक स्प्रिंग नहीं आता मैं भी यहाँ से जा रहा हूँ, कम ऑन। फिर से वो Lubov और गैव को कह रहा है कि चलो भी टिल वी मीट अगेन, यानी फिर से वो ये वाली लाइन उसने अपने घर को कही, यानी ए घर मैं भी यहाँ से जा रहा हूँ जब तक स्प्रिंग का मौसम नहीं आता और जब तक हम दोबारा नहीं मिलते तब तक गुड बाय, एग्जिट, यहाँ से वो चला जाता है। तो Lubov Andreyevna and Gaev are left alone, तो ये दोनों वहाँ पर बच जाते हैं। They might almost have been waiting for that, यानी अब ये दोनों जो है ना ये शायद इसी मौके का कब से इंतज़ार कर रहे थे। They fall into each other's arm, यानी वो दोनों एक दूसरे को गले लगा लेते हैं। एंड सोब रेस्ट्रेंडली, और सोब यानी वो रोते हैं, रेस्ट्रेंडली का मतलब है यानी इस तरह से रोते हैं कि कोई उनको देख ना ले, यानी खुल के नहीं रो रहे होते वो। एंड क्वाइटली, और बड़ी खामोशी के साथ रो रहे होते हैं। Fearing that somebody might hear them, यानी उनको डर होता है कि कोई उनको रोता हुआ सुन ना ले। तो गैव जो होता है ना इन डिस्पेयर, वो दुखी होकर कहता है माय सिस्टर माय सिस्टर। तो Lubov जो होती है वो कहती है my dear my gentle beautiful orchard, यानी मेरा प्यारा मेरा भला मेरा खूबसूरत ये जो गार्डन था cherry orchard, माय लाइफ मेरी ज़िंदगी, माय यूथ मेरी जवानी, माय हैप्पीनेस मेरी खुशी, गुड बाय, यानी सबको मैं गुड बाय कह रही हूँ, यानी सब चीज़ों को गुड बाय। तो एने जो होती है ना, एनेस वॉइस, एने की आवाज़ आती है गैले, यानी वो खुश होकर कहती है मदर, यानी आ भी जाओ माँ। ट्रिफम्स वॉइस, ट्रिफम जो होता है उसकी भी आवाज़ आती है, वो कहता है गैले, यानी वो भी खुश होकर कहता है एक्साइटेड, यानी वो भी बहुत ज़्यादा एक्साइटेड होकर कहता है कोई। अब ये जो कोई है ना ये भी एक टर्म है जो कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर सबसे पहले इन्वेंट हुई थी। इसका मतलब ये होता है जब आप किसी की अटेंशन लेना चाह रहे होते हैं या फिर अपनी लोकेशन बताना चाह रहे होते हैं तो उसके लिए भी ये जो एक्सप्रेशन है ये शो किया जाता है। तो यहाँ पे ट्रिफम जो है वो भी उसी टर्म को यूज़ कर रहा है कोई इस तरह से बुलाकर कि यानी आ जाओ। Lubov जो होती है To look at the walls and the windows for the last time, वो आखिरी बार दीवार पर और विंडो की तरफ देखती है। My dead mother used to like to walk about this room, फिर कहती है कि मेरी जो मरी हुई माँ है ना उसको इस रूम के अंदर वॉक करना, चलना बहुत ज़्यादा पसंद था। गैव जो होता है वो कहता है माय सिस्टर, माय सिस्टर, मेरी प्यारी बहना, मेरी प्यारी बहना। एनियाज वॉइस, एनिया जो होती है वो फिर से अपनी माँ को बुलाती है मदर। तो ट्रिफम जो होता है उसकी आवाज़ फिर से आती है, वो कहता है कोई, यानी फिर से वो उनको बुलाता है। तो Lubov जो होती है ना वी आर कमिंग, वो कहती है हम आ रहे हैं। दे गो आउट, यानी Lubov और गैव वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। The stage is empty, stage होता है वो खाली होता है। The sound of keys begin turn in the locks is heard, तो लॉक के अंदर ना चाबी घूम-, घूमने की आवाज़ जो होती है वो आ रही होती है। And then the noise of the carriages going away, यानी वो लोग जो होते हैं वो घर से बाहर चले जाते हैं और अब दरवाज़ा, बाहर का दरवाज़ा जो होता है ना उसको लॉक लगाने की आवाज़ आती है और सब कैरिजेस में बैठ जाते हैं और फिर वहाँ से वो चले जाते हैं। इट इज़ क्वाइट, अब वहाँ पर सन्नाटा होता है। Then the sound of an axe against the trees is heard in the silence sadly and by itself. तो अचानक क्या होता है कि वहाँ पर ना फिर से एक कुल्हाड़े से ना दरख्त को काटने की आवाज़ आती है और फिर से वहाँ पर सन्नाटा हो जाता है। स्टेप्स आर हेर्ड, किसी के कदमों की आवाज़ आती है। Firs comes in from the door on the right, तो फियर्स जो होता है ना वो राइट वाले दरवाजे से वहाँ पर आता है, यानी सब लोग समझ रहे थे कि फियर्स जो है वो हॉस्पिटल गया है, लेकिन वो हॉस्पिटल नहीं गया था, वो घर के अंदर ही था। तो वो वहाँ पर आता है। He is dressed as usual, उसने एज यूजुअल यानी, अ, कपड़े पहने हुए थे। In a short jacket and a white waistcoat, एक छोटी सी जैकेट पहनी थी और एक वाइट कलर की वेस्ट कोट पहनी हुई थी। स्लिपर्स ऑन हिज फीट, और पाँव के अंदर उसने स्लिपर्स पहने हुए थे। ही इज इल, वो बीमार लग रहा था। He goes to the door, वो दरवाजे के पास जाता है एंड ट्राइज द हैंडल, वो दरवाज़ा खोलने की कोशिश करता है। फियर्स कहता है इट्स लॉक्ड, यानी ये बंद है, ताला लगा हुआ है। दे हैव गॉन अवे, यानी ये लोग मुझे यहाँ पर छोड़कर चले गए। सिट्स ऑन अ सोफा, फिर वो एक सोफे के ऊपर बैठता है और कहता है they have forgotten about me, यानी ये लोग मेरे बारे में भूल गए। नेवर माइंड, कोई बात नहीं, आई विल सिट हियर, मैं यहाँ पर बैठ जाता हूँ। And Leonid Andreyevich will have gone in a light overcoat instead of putting on his fur coat. तो कहता है कि लियोनिड एंड्रियाविच, तो यहाँ पे जिस तरह से वो पूरे प्ले के अंदर, अ, गैव के बारे में इतने ज़्यादा फिक्रमंद था ना, उसी तरह से यहाँ पे अपनी वो टेंशन शो कर रहा है कि गैव जो है ना वो एक पतला सा ओवरकोट पहन के गया है, बजाय इसके कि वो एक मोटा सारा फर वाला ओवरकोट पहन के जाता। साइज, फिर वो आ भरता है एंशियसली, परेशानी के साथ, और कहता है आई डिडंट सी, यानी मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा। ओ दीज यंग पीपल, यानी ये नौजवान लोग जो हैं मुझे न, कुछ नज़र भी नहीं आ रहा। Mumble something that can not be understood, फिर वो मुंह में कुछ बड़बड़ाता है जो कि जिसकी समझ नहीं आती। Life goes on as if I had never lived, फिर फियर्स कहता है कि ज़िंदगी जो है वो तो इस तरह से चली गई कि जैसे मैं कभी ज़िंदा ही नहीं था। लाइंग डाउन, फिर वो सोफे के ऊपर लेट जाता है और कहता है आई lie down यानी मैं यहाँ पर लेट जाऊंगा। You have no strength left in you, यानी अपने आप से कहता है कि फियर्स तुम्हारे अंदर बिल्कुल भी ताकत नहीं बची, नथिंग लेफ्ट एट ऑल, बिल्कुल भी नहीं बची। ओ यू बगलर, फिर अपने आप को बगलर कहता है यानी कामचोर। ही लाइज, बगलर मैंने आपको बताया था कि एक ऐसा बंदा होता है जो कि कुछ भी करने की कोशिश करता है तो वो हमेशा गलत ही हो जाता है। ही लाइज विदाउट मूविंग, वो ना बिना हिले डुले वहां पर लेटा होता है। The distant sound is heard, फिर ना थोड़े फासले पर एक आवाज़ आती है as if from the sky, ऐसे लगता है जैसे वो आवाज़ आसमान से आ रही होती है। ऑफ अ ब्रेकिंग स्ट्रिंग, ये आवाज़ पहले भी आई थी अगर आपको याद हो तो, बिल्कुल उसी तरह से ना जैसे किसी इंस्ट्रूमेंट की तार जो है उसके टूटने की आवाज़ आती है, बिल्कुल इसी तरह से आवाज़ आती है। डाइंग अवे सैडली, आहिस्ता आहिस्ता वो आवाज़ ख़त्म होती जाती है। साइलेंस फॉलोज इट, फिर उसके बाद सन्नाटा आ जाता है। And only the sound is heard, और फिर एक साउंड जो है ना वो सुनाई देती है। कौन सी? Some way away in the orchard, यानी थोड़ी दूर बाग के अंदर ना, of the axe falling on the trees, दरख्तों के ऊपर कुल्हाड़े के बजने की आवाज़ जो है सिर्फ वही सुनाई देती है। कर्टेन्स, और यहाँ पे ये हमारा प्ले एंड हो गया। Thank you so much.